A database is an organized collection of data stored and accessed electronically. Okay, तो डेटाबेस क्या है? ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन ऑफ डेटा है। ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन मींस हमने डेटा को एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में स्टोर किया हुआ है। ऐसा नहीं है कि कहीं पे कुछ स्टोर है, कहीं पे कुछ स्टोर है, नहीं, एक, एक, एक पर्टिकुलर ऑर्डर में, राइट right? जैसे आपकी मार्कशीट आती है, ओके, मार्कशीट में क्या होते हैं, एक, एक फॉर्मेट होता है, आपके प्रैक्टिकल मार्क्स डिफरेंट कॉलम में होते हैं, थ्योरेटिकल मार्क्स डिफरेंट कॉलम्स में होते हैं, राइट। तो ऐसे ही जब डेटाबेस क्रिएट करते हैं तो उसको ऑर्गेनाइज वे में हम डेटा को कलेक्ट करते हैं और स्टोर करते हैं, right. And that data can be accessed electronically, और वो डेटा क्या होता है, एक सॉफ्ट कॉपी की फॉर्म में होता है, राइट। तो आप उसको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से एक्सेस कर सकते हो, आपके लैपटॉप, आपके कंप्यूटर्स, राइट, आपके आईपैड्स, मोबाइल फोन्स, ओके। तो कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से आप क्या कर सकते हो, डेटाबेस को एक्सेस कर सकते हो, राइट। अब समझ आया डेटाबेस क्या है? डेटाबेस है कलेक्शन ऑफ डेटा, और कलेक्शन ऑफ डेटा कैसे, एक ऑर्गेनाइज्ड वे में। ऐसा नहीं कि आपने एक कॉलम कहीं और स्टोर कर दिया है, सेकंड कॉलम किसी और फाइल में स्टोर, नहीं, एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में आपका डेटा स्टोर होता है ऑर्गेनाइज वे में, राइट, ओके। और आप उसको कैसे एक्सेस कर सकते हो, आप उसको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से एक्सेस कर सकते हो, right. Now a database is designed and built to serve a specific purpose as needed by a group of users, right. अब डेटाबेस बनाते क्यों हैं, क्या जरूरत है डेटाबेस बनाने की? डेटाबेस को हम डिजाइन करते हैं और बनाते हैं किसके लिए, लोगों की नीड के अकॉर्डिंग, राइट, ओके। देखो, a database is designed and built to serve a specific purpose as needed by a group of users, okay. Users की नीड के अकॉर्डिंग हम लोग डेटाबेस क्रिएट करते हैं, राइट right? जैसे आपके स्कूल में होता है, स्कूल डेटाबेस होता है, उसमें जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं उनका फीस का डेटाबेस होता है कि who has submitted the fees, who has not submitted the fees, month wise, okay, monthly record is there. And आपके um, आपका पूरा जो आपके पर्टिकुलर्स होते हैं उनका डेटाबेस होता है कि वो what is your address, what is your name, what your what is your father's name, what is your mother's name, what is your enrolment number, everything is there, okay. तो क्या होता है, ये डिफरेंट डिफरेंट डेटाबेसेस होते हैं। आपके एनरोलमेंट नंबर से ही सिर्फ टाइप करने से डेटाबेस से क्या आता है, आपकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन एक्सेस हो जाती है कि what is your father name, okay, in which year you join this school, okay. तो क्या होता है, हम कोई भी डेटाबेस बनाते हैं वो क्या किस लिए बनाते हैं, एक पर्टिकुलर नीड को पूरा करने के लिए बनाते हैं, right, okay. Once designed, database can be implemented in many forms, okay. अब ये क्या कह रहा है, एक बार आपने डेटाबेस को डिजाइन कर लिया, आप उसको किसी भी फॉर्म में इम्प्लीमेंट कर सकते हो। आपके पास डेटाबेस है, आप उसको टेबल फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो, आप उसको फॉर्म की डिजाइन में रिप्रेजेंट कर सकते हो, आप रिपोर्ट की फॉर्म में उसको रिप्रेजेंट कर सकते हो, राइट। तो किसी भी फॉर्म में आप अपने डेटाबेस को रिप्रेजेंट कर सकते हो, राइट।
अब यहाँ पे हमारे पास डेटाबेस के कुछ एग्जाम्पल जैसे बैंकिंग सिस्टम से, राइट। बैंकिंग सिस्टम में क्या होता है, आपका जो भी आपने मनी ट्रांसफ़र किया है, विड्रॉल किया है, उसका पूरा का पूरा डेटाबेस बना होता है, राइट। ओके, तो अगर ऐसा है कि आपने थाउजेंड रुपीज़ विड्रॉ किए हैं तो क्या होता है, आपके डेटाबेस में से आपकी मनी के अमाउंट में से वो कट हो जाता है, राइट। ओके, एंड वो क्या होता हो जाता है, अपडेट हो जाता है, फाइन। तो अगर आप बैंक में जाओगे after withdrawal of your money तो what what you will see कि जितने आपने पैसे निकाले थे उतने डिडक्ट हो चुके हैं, राइट। कंप्यूटराइज्ड मेडिकल रिकॉर्ड्स, ऐसे ही आप जब मैं कहीं पर भी हॉस्पिटल्स में जाते हैं तो आपके पास फाइल्स होती है, मेडिकल फाइल्स, ओके, उस उस पे नंबर्स होते हैं कुछ, जो जिस जिसको टाइप करने से पता चल जाता है कि आप जो जो आपका मेडिकल इशू है वो क्या है, ठीक है, which doctor is taking care of your medical issue, ठीक है, कौन आपको देख रहा है, कौन से डॉक्टर से आपकी अपॉइंटमेंट है, वो सारा रिकॉर्ड्स होता है, right. Online shopping system, online shopping system मतलब ऑनलाइन आप जब शॉपिंग करते हो, ओके, तो वहाँ पे सारा डेटाबेस बना होता है about the products, their prices and everything, right. Library management system, library में आपका डेटाबेस होता है, बुक नंबर से the librarian gets to know कि किस सेल्फ के अंदर कौन सी बुक है, राइट। जैसे लाइब्रेरी जहाँ पे बड़ी बड़ी होती है वहाँ पे बहुत सारी बुक्स होती हैं, तो जो लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम होता है उसकी हेल्प से लाइब्रेरियंस क्या करते हैं, दे गेट टू नो कि कौन सी सेल्फ में कौन सी बुक रखी हुई है, कौन सी बुक उन्होंने इशू की है, कौन सी book they have got back, कौन सी बुक उनको वापस मिल गई है, राइट। तो everything is there. Okay, are few example of database. तो हमने क्या डेटाबेस के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, आप कोई भी लाइव एग्जाम्पल दे सकते हो, रियल लाइफ से कोई भी एग्जाम्पल आप चूज कर सकते हो, और आप यहाँ से भी कोई भी एग्जाम्पल दे सकते हो, banking system, library management system, hospital management system, whatever you want to give, right. तो अब आपको ये समझ में आ गया कि डेटाबेस होता क्या है, right. Now we have database management system DBMS. Okay, सबसे पहले हमने देखा कि डेटाबेस क्या होता है। डेटाबेस क्या है, सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में हमारे पास डेटा है, ठीक है। डेटा को हमने स्टोर किया है सॉफ्ट कॉपी की फॉर्म में, राइट, ओके, और हम उसे इलेक्ट्रॉनिकली एक्सेस कर सकते हैं, ओके। अब ये डेटाबेस हम क्रिएट कैसे करें, कैसे बनाएं, सॉफ्ट कॉपी की फॉर्म में हम कैसे डेटाबेस बनाएं, तो उसके लिए हमारे पास क्या है, database management system. Database management system क्या है? A database management system refers to a software that is responsible for storing, maintaining and utilizing databases. A database along with a DBMS is referred to as database system. Okay, तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या है? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम वो सॉफ्टवेयर है जिसका काम क्या है, जिसका काम है स्टोरिंग मतलब डेटा डे, डेटाबेस को स्टोर करना, मेंटेन करना एंड उसको यूटिलाइज करना, ठीक है। मतलब डेटाबेस का क्रिएशन, डेटाबेस को बनाना, उसको मेंटेन करना, उसको हमें कैसे यूटिलाइज करना है वो देखना, वो सारा का सारा सिस्टम जो जो डील करता है वो क्या है, एक सॉफ्टवेयर है। उस सॉफ्टवेयर को हम क्या कहते हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। ओके, तो database management system is the software, okay, that is used to create the databases, okay, and to handle the databases, right. A database along with DBMS is referred to as database system. और जब हम डेटाबेस को DBMS के साथ ज्वाइन करते हैं तो दोनों को क्या बोलते हैं, database system, right. Database and DBMS दोनों को आ, को मिला के हम बोलते हैं डेटाबेस सिस्टम। समझ आया? डेटाबेस को बनाने वाला सॉफ्टवेयर क्या होता है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, राइट। अब आपसे एग्जाम्पल अगर पूछे जाते हैं कि डीबीएमएस के एग्जाम्पल बताओ, तो हमें क्या करना है, कुछ सॉफ्टवेयर्स के नेम बताने हैं जो डेटाबेस क्रिएट करते हैं, बनाते हैं। तो सबसे पहले आपका my SQL, okay, जो आपके सिलेबस में भी है माई sql, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, आपने ये आपने प्रीवियस क्लासेस में किया होगा, जूनियर क्लासेस में नाइन्थ टेंथ में Access, SQL server, okay, file maker, Oracle, RDBMS, DBase, Clipper, FoxPro. तो what are these? These are the softwares, okay, which helps in making the databases. तो इनमें से आप कुछ लर्न कर सकते हैं कि जो कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स हैं जो जो हेल्प करते हैं डेटाबेस बनाने में, ठीक है। तो डीबीएमएस यहाँ पे एग्जांपल्स आ गए डीबीएमएस के, ठीक है। इसमें से आप ये सारे भी लर्न कर सकते हो, इसमें से कुछ भी कुछ फ्यू भी आप लर्न कर सकते हो, right. Okay, now we have advantages of DBMS. DBMS database management system के क्या एडवांटेजेस हैं, ठीक है। हम डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को क्यों यूज करें, इसके क्या एडवांटेजेस है, राइट। तो सबसे पहले हमारे पास control of data redundancy, right. The first advantage is control of data redundancy. अब डेटा रिडंडेंसी क्या होता है? Data redundancy is the duplication of same data at more than one storage place, ठीक है। तो इसका क्या मीनिंग है, जब आप डेटा सेम डेटा को एक से ज्यादा प्लेस पे स्टोर कर देते हो तो उसे क्या बोलते हैं, डेटा रिडंडेंसी, ओके। और you you can simply say duplication of data is called as data redundancy, right. Duplication of data leads to wastage of storage space. तो अगर हम सेम डेटा एक से ज़्यादा प्लेसेस पे स्टोर करें तो उसका क्या फ़ायदा है, उसका कुछ भी फ़ायदा नहीं है। स्पाइट ऑफ that क्या है कि वहाँ हमारा स्टोरेज स्पेस क्या हो रहा है, वेस्ट हो रहा है, राइट।
DBMS eliminates data redundancy by ensuring that the data is not repeated many times. तो DBMS database management system क्या करता है, वो कुछ कंस्ट्रेंट डेटाबेसेस क्रिएट करते टाइम कुछ constraints लगाता है, मतलब कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लगाता है, जिसकी हेल्प से क्या होता है कि आप सेम डेटा बार डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे, स्टोरेज प्लेसेस पे स्टोर नहीं कर सकते हो, right. Okay, so DBMS eliminates data redundancy by ensuring that data is not repeated many times. तो ये DBMS ensure करता है कि सेम डेटा बार-बार रिपीट ना हो। तो फर्स्ट हमारा जो एडवांटेज है वो क्या है कि डेटा DBMS का it controls the data redundancy. Okay, now we have data consistency. DBMS provides data consistency to a large extent as the changes made at one place are reflected at all other places and to all the users. Okay, तो ये क्या कह रहा है, जब आप DBMS का यूज करते हो तो उसका क्या फायदा है, ये क्या प्रोवाइड करता है, डेटा कंसिस्टेंसी प्रोवाइड करता है। ठीक है, डेटा कंसिस्टेंसी मीन्स अगर आपने डेटा में चेंज किया है एक प्लेस पे तो वो चेंज जहां जहां भी वो डेटा है वो वहां पे क्या होगा, वो चेंज अपडेट हो जाएगा। ठीक है, देखो यहाँ पे लिखा है the changes made at one place are reflected to all other places. Okay, all other places and and to all the users, और सारे यूजर्स के लिए वो अपडेट हो जाएगा। मान लो आपका जो है ऑनलाइन शॉपिंग है उसमें प्राइस अपडेट होता है तो क्या होता है, जितने भी एप्लीकेशंस उसको यूज करिए हर जगह वो प्राइस अपडेट हो जाएगा। ओके, मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था, आप अपने मनी विड्रॉल करते हो तो क्या होता है, तो आपके अकाउंट में से उतने जो अमाउंट, उतना अमाउंट होता है वो क्या होता है, डिडक्ट हो जाता है, राइट। ओके, ऐसा तो नहीं है कि आपने पैसे विड्रॉ विड्रॉ कर लिए बट आपके अकाउंट में सेम मनी रहेगी, नहीं। या फिर आपने डिपॉजिट कराया है मनी को और आपके अकाउंट में वो डिपोजिशन जो आपका हुआ वो आया ही नहीं है, राइट। ऐसा नहीं है। डेटाबेस क्या करता है, जो भी चेंज होता है उसको क्या करता है, अपडेट करता है, और जितने प्लेसेस पे वो अकाउंट शो हो रहा है, वो डेटाबेस शो हो रहा है, ठीक है, वो उस हर एप्लीकेशन पे क्या होगा, वो अपडेशन होता है। जो भी चेंज होता है वो जितनी भी एप्लीकेशंस उसको यूज कर रही है हर जगह वो चेंज शो होता है, राइट। तो क्या होता है, डेटा कंसिस्टेंसी प्रोवाइड करता है DBMS. Next is sharing of data. ठीक है, this means various users can use the same data in the database. Moreover, new applications can be developed according to the needs to operate against the same stored data. सबसे पहले क्या है, शेयरिंग ऑफ डेटा। अब देखो, जब हम DBMS जो सिस्टम है उसका जो मेन यूज है वो क्या है कि आप क्या करते हो, एक जगह अपना कंप्लीट डेटाबेस बना लेते हो, ठीक है। आपने एक जगह एक सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस बना लिया, ओके। अब डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे उस डेटा का यूज किया जा सकता है, राइट, ओके। तो मान लो अ, अ, कोई कंपनी है क्लोथ की, राइट, तो उसके डिफरेंट डिफरेंट आउटलेट्स हैं, तो जो उसका मेन हेड ऑफिस है वहाँ पे जितनी भी प्राइजेस हैं, मतलब जितना भी उसकी प्राइजेस का है, डिफरेंट डिफरेंट जो उसका प्रोडक्ट्स होते हैं प्राइजेस के, ठीक है, वो एक डेटाबेस है, बट जितने भी आउटलेट्स हैं उसमें क्या है, एप्लीकेशंस यूज हो रही हैं जो सेम डेटाबेस को यूज कर रहा है। Are you getting my point? आपको समझ आया मैंने क्या कहा? एक एग्जाम्पल लिया है, एक एग्जाम्पल ये लिया है कि एक मान लो ब्रांड है, कोई भी क्लोथ का ब्रांड है, ठीक है, जैसे हम वीमेन का ही ले लेते हैं, डब्लू का ब्रांड है, डब्लू के ब्रांड में क्या है, एक, एक उनका हेड ऑफिस है जहाँ पे उन्होंने अपना एक डेटाबेस क्रिएट किया हुआ है, राइट। उनके जितने भी क्लोथ्स हैं उनके प्राइसेस का, एवरीथिंग का, ठीक है। और तो जब जहाँ जहाँ डब्लू के आउटलेट्स हैं तो वो आउटलेट्स क्या करेंगे, सिर्फ उस डेटाबेस को शेयर करेंगे, ठीक है, ओके। वो ये नहीं कि अपना खुद का डेटाबेस क्रिएट करेंगे, खुद के प्राइसेस क्रिएट करेंगे, नो, वो, वो क्या करेंगे, उस डेटाबेस को शेयर करेंगे, फाइन। तो क्या है, जितने भी आउटलेट्स हैं उनको कुछ नहीं करना है, सिर्फ उस डेटाबेस को शेयर करना है। तो इससे क्या हो रहा है, हमने एक जगह डेटाबेस बनाया और मैनी एप्लीकेशंस उसको शेयर करी हैं, ठीक है। मोर ओवर, अब ये क्या कह रहा है, moreover new application can be developed according to the needs to operate against the same stored data, that is data requirement of various new applications are satisfied without the need of having separate data for each application. तो क्या कह रहा है कि आप एक डेटाबेस क्रिएट करोगे और डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशंस उसको यूज करेंगी, आप न्यू एप्लीकेशंस भी क्रिएट करोगे वो भी सेम डेटाबेस को यूज करके वर्क करेंगी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप न्यू एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे हो तो न्यू डेटाबेस भी क्रिएट करना पड़ेगा, नहीं, डेटाबेस आपने एक बार बनाया और आप चाहे उसके बाद दस एप्लीकेशंस क्रिएट करो, चाहे ट्वेंटी एप्लीकेशंस यूज क्रिएट करो, वो सारे के सारे एप्लीकेशन सेम डेटाबेस को शेयर करेंगी, राइट। तो यहाँ पे हमारा क्या हुआ, सिर्फ एक बार डेटाबेस बना और उस, उस डेटा की डेटाबेस की शेयरिंग हो गई, ठीक है, मतलब जितना भी डेटा है उस डेटाबेस के अंदर उसकी शेयरिंग हो गई, fine. Now the next advantage is reduced programming effort. Okay, a DBMS saves a lot of programming effort since a user need not write programs for the query processing involving several tables or files, report generation, addition, modification and deletion of data. Thus it provides easy retri- retrieval of data. तो क्या है, ये क्या कह रहा है कि जब आप डेटाबेस को यूज करते हो तो आपकी जो प्रोग्रामिंग करने का एफर्ट होता है वो खत्म हो जाता है, राइट। इसका एक एग्जाम्पल क्या है, जैसे आप एटीएम मशीन्स यूज करते हो, राइट, तो वहाँ पे क्या है, आपने क्या किया, अपने डेटा, अपने अकाउंट को एक्सेस किया, ओके, आप वहाँ से कह सकते, जो भी आपको अपने अकाउंट में देखना है, या फिर आप नेट बैंकिंग कर रहे हो, ओके ओके, तो क्या कर सकते हो आप इजीली, आपके पास एक फॉर्मेट आ जाता है, उस फॉर्मेट पे आप अपने क्या कर सकते हो, सिंपली आप क्या, you can access your account and do whatever the updation और मॉडिफिकेशन you want to do, ठीक है। आप नेट बैंकिंग से कर सकते हो। अब उस नेट बैंकिंग में कैसे आपका डेटा जब आप कर रहे हो, उस एप्लीकेशन को यूज कर रहे हो, तो आप you are just using the front end, ठीक है। आपके पास क्या आ रहा है, फ्रंट एंड आ रहा है। आपको ये तो नहीं पता है कि ये जो आपके पास जो फ्रंट एंड, फ्रंट एंड आया हुआ है उसके पास डेटा कैसे एक्सेस, वो फ्रंट एंड आपके लिए डेटा कैसे एक्सेस कर रहा है, क्या Programming हुई है, कैसे बैक एंड में जो भी है मॉडिफिकेशन हो रहा है, कैसे आ, आ, कैसे आपके डेटा को सेव किया गया है, वट एवर, राइट। तो आपको उस Programming में बिल्कुल भी नहीं पढ़ना होता है, राइट। आपको सिंपली क्या मिल जाता है, फ्रंट एंड मिल जाता है, ओके। जैसे आप यहाँ पे जाते हैं, मॉल्स वगैरह में जाते हैं, राइट, तो वहाँ पे क्या होता है, आप जब भी, भी कोई प्रोडक्ट आप बाय करते हैं, ठीक है, तो आप क्या जो वहाँ पे सेल्स पर्सन होते हैं वो क्या करते हैं, सिंपली उस प्रोडक्ट का जो भी नंबर वगैरह होता है वो टच करके स्कैन करते हैं, राइट। उनको उस उस प्रोडक्ट से रिलेटेड सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। ऐसा तो नहीं है कि उन्हें हर प्रोडक्ट के लिए Programming करनी पड़े फिर उनके पास इंफॉर्मेशन आए, नहीं, उनके पास क्या है, फ्रंट एंड है, they have the front end, right. और फ्रंट एंड में क्या है, they they are not aware of back end programming, fine, simply they are accessing the front end, right. तो यहाँ पे क्या है, कोई भी Programming नहीं करनी पड़ी हमें, सिंपली एक फ्रंट एंड मिला है जिसकी हेल्प से हम डेटा को एक्सेस कर सकते हैं, राइट। नाउ इसको आप जो इतना लंबा सा है ना, सिंपली आप इसको दो लाइन में भी लिख सकते हो, reduce programming effort, there is no read when you are using the database management system, we can access the data, okay, very easily, okay, uh, without doing any programming for it, fine. Then uh, हमारा improved data integrity, right. अब डेटा इंटीग्रिटी क्या होता है, data integrity refers to the validity and consistency of stored data. वही है जो कंसिस्टेंसी होता है, ओके, उसको हम जैसे कंसिस्टेंसी होता है कि अगर एक प्लेस पे आपने डेटा को चेंज किया है तो जितने भी एप्लीकेशन उस डेटा को शो कर रहे हैं वो हर जगह चेंज हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पे डेटा इंटीग्रिटी क्या है, कंसिस्टेंसी प्लस वैलिडिटी। वैलिडिटी क्या होता है कि जो आपका डेटा है वो वैलिड होना चाहिए, राइट, मतलब सही होना चाहिए, ठीक है। For example the system itself check for the correct information to be entered by the user in the correct format, it consist of various constraint, ठीक है। तो वैलिडिटी क्या है कि अगर आप डेटाबेस में कोई भी क्या कर रहे हैं, डेटा एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है, या डेटा एक्सेस डेटा उसमें शेयरिंग कर रहे हैं या आप उस डेटा स्टोर कर रहे हैं, राइट। आपके पास ये राइट है कि आप डेटाबेस में डेटा स्टोर कर रहे हो, ठीक है। तो क्या एक पर्टिकुलर फॉर्मेट जो डेटाबेस ने बनाया हुआ है उसी फॉर्मेट में आप डेटा स्टोर करोगे, ओके। मान लो आपका एक कॉलम दिया हुआ है नेम का, ओके, और इसमें कंस्ट्रेंट, कंस्ट्रेंट दिया हुआ कि only the letters can be entered in in this particular field, पर आप नेम के कॉलम में नंबर्स को एंटर करो वन टू थ्री फोर, तो क्या होगा, वो फॉर्मेट करेक्ट नहीं होगा, तो अपने आप क्या होगा, वो एक एरर क्रिएट हो जाएगी and it it will not let you enter the one two three. Are you getting? समझ आ रहा है कि इस तरीके के रूल्स एंड रेगुलेशंस वो डीबीएमएस इम्पोज करता है डेटाबेस क्रिएशन में कि आप उसके अंदर कोई भी गलत इंफॉर्मेशन नहीं डाल सकते, ठीक है। तो इससे क्या होता है, डेटा इंटीग्रिटी बनी रहती है, वैलिडिटी बनी रहती है डेटा की, गलत इंफॉर्मेशन आप नहीं यूज कर सकते, नहीं स्टोर कर सकते, राइट। relational data model को रिलेशनल डेटाबेस मॉडल भी कहा जाता है, okay. Relational model was proposed by E F Codd of IBM. Relational model को ई एफ कोड ने प्रपोज किया था, उसका सजेशन दिया था, ओके। रिलेशनल मॉडल बताता है, it tells us how we can store data in a database. हम डेटाबेस के अंदर कैसे डेटा को स्टोर कर सकते हैं, okay. And this is the most successful data model. इससे पहले भी और डेटा मॉडल्स आए थे like hierarchical data model, network data model, but they were having some drawbacks, okay. So nowadays we are following relational data model to store data in the databases, right? Okay, in relational data model the data is organized in the form of tables. Relational data model के अकॉर्डिंग रिलेशनल डेटाबेस में हम डेटा को टेबल की फॉर्म में स्टोर करते हैं, okay. Okay, relational data model क्या सजेस्ट करता है कि data is organized in the form of tables, कि डेटाबेस में आप डेटा को किस फॉर्म में स्टोर कर, करते हो, किस फॉर्म में स्टोर करोगे, टेबल्स की फॉर्म में, ओके। और टेबल्स किस कैसे बनते हैं, tables are the combination of rows and columns, okay. These are the rows, horizontal rows and vertical columns, right. These tables are called relations, okay. और इन टेबल्स को क्या कहा जाता है, रिलेशंस। टेबल को रिलेशंस क्यों कहा जाता है, क्योंकि all the tables of the database are related to each other, okay. देखो द टेबल्स और relations are related to each other, okay. जैसे हम एग्जांपल लेते हैं, हम स्टूडेंट डेटाबेस बना रहे हैं, तो स्टूडेंट डेटाबेस में आप जितनी भी टेबल्स स्टोर करोगे वो सारे स्टूडेंट्स की डिटेल्स उस उन सब के अंदर स्टूडेंट्स की डिटेल्स होंगी, राइट। तो all the tables are related to each other in a particular database, that's why tables are called as relations, okay. Tables को इसलिए रिलेशंस कहा जाता है, राइट।
Relational model terminology. Relational model में जो जो टर्म्स यूज होते हैं we are going to see them. Okay, so the first term is entity. सबसे पहले जो टर्म रिलेशनल मॉडल में यूज होती है वो है entity, right? Now what is entity? An entity is something that exists and about which we can store some information. Entity वो चीज है जो प्रेजेंट है, जो एग्जिस्ट करती है और जिससे, जिसके रिलेटेड हम इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकते हैं। Okay, about which we can store some information, जिसकी इंफॉर्मेशन हम स्टोर कर सकते हैं। For example student entity, student entity, student से रिलेटेड आप इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकते हो, student name, student ID, student class, student father's name, mother's name, fee detail and so many details are there, right? Employee entity, आप एम्प्लॉय से रिलेटेड इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकते हो, employee ID, employee designation, employee salary and so on. Item entity, आप आइटम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकते हो, item price, item sale and purchase etcetera, right? Entity becomes the name of the table. तो जो एंटिटी होती है उससे ही रिलेटेड हम टेबल का नेम रखते हैं। जैसे हमारे पास ये स्टूडेंट का डेटा है तो हमने टेबल का नेम क्या यहाँ पे आ, आ, रखा है, student relation, right? For example student table, right? Now next we have attributes. Now what are attributes? Okay, columns in a table are called attributes और फील्ड। टेबल के अंदर जो कॉलम्स होते हैं, ओके, उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम बोलते हैं attribute और field, right? The values in each column are of same type, same data type. अब attribute की क्या क्वालिटी है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, एक पर्टिकुलर कॉलम में सेम डेटा टाइप की वैल्यू स्टोर करोगे आप, राइट? मतलब एक attribute क्या करता है, एक पर्टिकुलर डेटा टाइप की वैल्यूज को स्टोर करता है। लाइक स्टूडेंट आईडी है, स्टूडेंट आईडी में क्या है, सारे नंबर्स हैं। Then we have the name, name attribute के अंदर क्या है, आपके स्ट्रिंग वैल्यूज हैं, करेक्टर्स हैं। फोन, फोन के अंदर अगेन नंबर्स हैं, डीओबी, देन आपका डेट डेटा टाइप इसमें यूज हुआ है, फाइन, ओके। तो जो एक पर्टिकुलर attribute होता है वो one type, one data type की वैल्यू स्टोर कर सकता है। आप फोन, जैसे आप एग्जांपल लो, फोन के अंदर ये तो नहीं है आपने फर्स्ट जो इसका कॉलम है उसके अंदर आपने नंबर्स कर दिए, फिर सेकंड में आपने क्या किया, करेक्टर्स डाल दिए A B C D. No, it will not let you enter the A B C D, right? Okay, for example here student relation consist of four field और attributes, student ID, name, phone number and DOB. अब ये बता रहा है कि यहाँ पे जो टेबल है, स्टूडेंट relation हमारे पास है, student relation mean student table, okay, उसके अंदर फोर attributes हैं। फोर attributes यहाँ पे देखो, student ID, name, phone and DOB, okay. तो इसके यहाँ पे फोर attributes हैं।
Okay, तो यहाँ पे टेबल के कॉलम्स को हम क्या बोलते हैं? टेबल्स के कॉलम्स को हम attributes भी बोलते हैं, फील्ड्स भी बोल सकते हो आप और कॉलम्स भी बोल सकते हो, right. So it has three names. Okay, and they are vertical. Always remember, columns are vertical and they contain data of same data type. एक पर्टिकुलर कॉलम में सेम डेटा टाइप का डेटा आप स्टोर करोगे। Fine. Now we have tuple. Okay, each row in a table is known as tuple. Table के अंदर जो रोज होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? tuple बोलते हैं। ओके, कॉलम्स को attributes बोलते हैं और रोज को क्या कहते हैं? Tuple, right. It is also called a row और रिकॉर्ड। ओके, और हम tuple को रो भी बोल सकते हैं और रिकॉर्ड भी बोल सकते हैं, right. A record in a table represents a set of related data. और एक रिकॉर्ड क्या करता है? एक पर्टिकुलर सेट ऑफ डेटा को रिप्रेजेंट करता है। जैसे यहाँ पे ये फर्स्ट रिकॉर्ड है, ये आपका रिकॉर्ड वन है, इसके अंदर मैट का रिकॉर्ड है, name of, name of the student is Matt and student ID of Matt is this, phone number is this, DOB is this. Okay, तो एक पर्टिकुलर रिकॉर्ड यहाँ पे रिप्रेजेंट हो गया, कंप्लीट रिकॉर्ड रिप्रेजेंट हो गया मैट का। Okay okay, for example the student table has four records. तो ये बता रहा है यहाँ पे जो हमारे पास टेबल है उसमें कितने रिकॉर्ड्स हैं? फोर रिकॉर्ड्स हैं, राइट। ओके, तो it has four attributes, this student relation has four attributes and four records और फोर टपल्स, राइट, और four tuples. Fine. Next we have cardinality of relation. Cardinal, cardinality क्या होता है? मतलब टेबल की cardinality क्या होता है? Okay, the number of tuples in a relation is called the cardinality of relation. Table के अंदर जितने टपल्स होते हैं, ओके, उसको क्या कहा जाता है? उसको टेबल की cardinality कहा जाता है। Okay, and we know it very well के टेबल को relation कहा जाता है, right. Example, the cardinality of student relation is four. तो स्टूडेंट relation की cardinality क्या है? फोर है। फोर क्यों है? क्योंकि इसके अंदर रोज कितनी है? फोर, ठीक है, और you can say इसके अंदर टपल्स कितनी है? फोर। तो इस टेबल की cardinality क्या है? फोर। cardinality फोर क्यों है? क्योंकि number of tuples in a table in a relation is called as cardinality of the relation. Okay, now we have degree of relation. The number of columns or attributes in a relation is known as the degree of relation. ठीक है, एक टेबल के अंदर जितने कॉलम्स होते हैं, ओके, और you can say जितने attributes होते हैं वो उनको क्या कहा जाता है? उनको degree ऑफ, ऑफ टेबल और you can say degree of relation कहा जाता है, राइट। तो यहाँ पे हमारे पास कितने कॉलम्स हैं? Student ID one column, name two, phone three and DOB four. तो यहाँ पे degree, स्टूडेंट relation की degree क्या है? फोर, ठीक है। तो degree क्या होती है? जितने कॉलम्स होते हैं टेबल के अंदर और you can say relation के अंदर, उसको क्या बोलते हैं? Degree of relation. Fine.
Now we have domain of relation. Domain क्या होता है? A domain is a pool of values from which the actual values appearing in a given column are drawn. Okay, इसका क्या मीनिंग है? टेबल के अंदर जितने भी कॉलम्स होते हैं या you can say जितने भी attributes होते हैं उनका एक पर्टिकुलर domain होता है। domain क्या होता है? domain एक सेट ऑफ वैल्यूज होता है, राइट? ओके, domain क्या है? एक सेट ऑफ वैल्यूज है। वो कॉलम उन पर्टिकुलर सेट ऑफ वैल्यूज से ही अपनी वैल्यूज को लेता है, ठीक है। यहाँ पे लिखे ना, the a domain is a pool of values from which the actual values appearing in a given column are drawn, मतलब इससे लेता है, ठीक है। तो जितने भी इसके अंदर कॉलम्स होते हैं उनका एक domain होता है और वो क्या करते हैं, अपने पर्टिकुलर domain से ही वैल्यूज को एक्सेस करते हैं, वैल्यूज को लेते हैं। तो आईडी का domain होगा वो आईडी जो भी वैल्यूज होंगी वहाँ से वैल्यूज लेगा। नेम का domain होगा वो नेम जो भी वैल्यूज होंगी उस पर्टिकुलर सेट में वहाँ से वैल्यू लेगा। क्लास अपने पर्टिकुलर domain से वैल्यू लेगा। ओके, तो ये domain क्या है? पूल ऑफ वैल्यू, मतलब एक पूल है वैल्यूज का, और you can say set set of values है, एक नंबर ऑफ वैल्यूज है जहाँ से एक पर्टिकुलर कॉलम अपनी वैल्यूज को एक्सेस करेगा, ठीक है। It is the set of all the possible values that an attribute may contain, और इसके अंदर वो सारी वैल्यूज होती हैं जो एक पर्टिकुलर फील्ड को चाहिए। Fine. For example in the given table student domain for the domain for the field gender contains two values. अब देखो जेंडर के अंदर का domain है, सिर्फ दो ही वैल्यू यहाँ पे कंटेन कर रहा है, फीमेल और मेल, ठीक है। Because male and female are the two possible values that it may contain, क्योंकि जेंडर फील्ड में इस ये दो ही वैल्यूज क्या है, इस, इसको दो ही वैल्यूज की रिक्वायरमेंट है, फीमेल एंड मेल की। तो जो इसका domain है वो दो ही वैल्यू को कंटेन कर रहा है, मेल एंड फीमेल। फाइन, समझ आ गया domain क्या होता है? Domain is a pool of value from which a particular attribute or particular column access its values. Fine. Now we have the most important thing, relation, जो हमने अभी किया है। क्या होता है relation? Relation is the table in which data is arranged in the form of rows and columns. Okay, relation क्या है? टेबल है जिसमें हम डेटा को रोज एंड कॉलम्स की फॉर्म में अरेंज करते हैं। Okay, in the given student relation, यहाँ पे देखो यहाँ पे स्टूडेंट relation है, there are four tuples. Okay, four tuples हैं, मतलब फोर रोज हैं, इसलिए cardinality भी क्या है, फोर है, ठीक है। cardinality क्या होता है? Number of tuples in relation.
And four attributes, four attributes means four attributes means four columns. Okay, इसलिए degree क्या है, degree क्या होता है, number of columns in a relation, तो degree हमारी यहाँ पे क्या है, four. Okay, and student ID, name, phone number and DOB are the attribute name. Okay, और यहाँ पे ये वाले, जो student ID, name, phone and DOB क्या है, attributes के नेम है। Okay, so relation is what, it is a table, right? And why we call it relation? Because in relational database all the tables are related to each other. Now we have database keys. Okay, keys are very important part of relational database. ठीक है, कीज क्या है, कीज क्या होते हैं, कॉलम्स होते हैं, फील्ड्स होते हैं। ठीक है, और ये रिलेशनल डेटाबेस में एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हैं। They are used to establish and identify relation between two और मोर टेबल्स। रिलेशनल डेटाबेस की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इसके अंदर जितनी भी टेबल्स होती है वो एक दूसरे से रिलेटेड होती है। तो जो ये relation स्टेब्लिश करने का जो काम होता है वो किसका काम, वो, वो कौन करता है, वो कीज करती है, राइट। ओके, देखो यहाँ पे दिया they are used to establish and identify relation between two और more tables. Fine, the different type of keys in RDBMS are follow are as follows. तो अब यहाँ पे हम कीज देखते हैं कि कौन कौन सी कीज हम रिलेशनल डेटाबेस में यूज करते हैं। Fine, okay, so the first one is primary key. सबसे पहले जो हमारी की है वो है primary key. ठीक है, a primary key is a set of one और more attributes that can uniquely identify tuples within the relation. Okay, तो primary key वो कॉलम्स होते हैं, वो attributes होते हैं जो क्या करते हैं, टेबल की रिकॉर्ड्स को, टेबल की टपल्स को यूनिकली आइडेंटिफाई करते हैं। ठीक है, एक दूसरे से अलग करते हैं। ठीक है, एक दूसरे से डिफ्रेंशिएट करते हैं। For example, student ID is the primary key in in student relation. तो ये क्या कह रहा है, देखो एग्जाम्पल, स्टूडेंट आईडी क्या है, primary key है स्टूडेंट टेबल में। ठीक है, अब मैं आपको एक नॉर्मल सा एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे हमारी क्लास, जैसे हम क्लास होती है, क्लास के अंदर इट इज क्वाइट ऑफन कि दो स्टूडेंट या जो थ्री स्टूडेंट्स हो उनका नेम सेम हो। Okay, but how they are differentiated, they are differentiated by the roll number. ठीक है, हम उनको कैसे कैसे अलग पहचान पहचानते हैं उनके रोल नंबर से, because roll number क्या होता है, टू स्टूडेंट्स का रोल नंबर कभी भी सेम नहीं होगा। ओके, तो जब अगर टीचर उनका उनसे रिलेटेड कोई टेबल बनाती है, डेटा स्टोर करती है, तो वो क्या करेगी, रोल नंबर के बेसिस पर उनको उनका डिटेल्स स्टोर करेगी, राइट। तो यहाँ पे रोल नंबर क्या बन जाएगा, रोल नंबर वाला कॉलम क्या बन जाएगा, वो primary key बन जाएगा। ठीक है, primary key क्या होता है, वो कॉलम होता है और आप कह सकते हो वो फील्ड होता है, वो attribute होता है, ठीक है, जिसके अंदर यूनिक डेटा स्टोर होता है। फाइन, और उस यूनिक डेटा की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, रोज को एक दूसरे से और रिकॉर्ड्स को एक दूसरे से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। फाइन, ओके, तो यहाँ पे देखो इस टेबल के अंदर हमने स्टूडेंट आईडी को क्या बना, यहाँ पे हमने स्टूडेंट आईडी को क्या बना दिया है, primary key, ठीक है, क्योंकि स्टूडेंट आईडी में क्या है, यूनिक डेटा है, ओके, और इसकी हेल्प से हम स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड्स को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, एक दूसरे से अलग कर सकते हैं, right. Features of primary key, primary key के क्या फीचर्स होते हैं आपको ये तो समझ आ गया ना, की, की का मतलब क्या है, कॉलम है, फील्ड है, ठीक है, ओके। तो primary key के क्या फीचर्स हैं, जिस फील्ड को हम primary key बना रहे हैं उसके अंदर क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए, राइट। अब primary key does not contain duplicate और रिडंडेंट वैल्यू, ठीक है। primary key जो कॉलम हम primary key बना रहे हैं, ठीक है, उसके अंदर कोई भी, ठीक है, कोई भी फील्ड, कोई भी पर्टिकुलर उसका जो सेल है, राइट, वो क्या हो, डुप्लीकेट डेटा कंटेन नहीं करता। primary key की ये करेक्टरिस्टिक्स होती है कि primary key जो भी कॉलम आप primary key बना रहे हो उसके अंदर आप डुप्लीकेट डेटा नहीं डाल सकते हो, ठीक है। अगर रोल नंबर ही सेम सेम हो गए तो क्या होगा, वो रिकॉर्ड्स को डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर सकती। अगर दो बच्चों का रोल नंबर वन हो गया या दो बच्चों का रोल नंबर टू हो गया तो क्या हो गया, उन, आ, आप उनके रिकॉर्ड्स को ही डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते। तो इसकी क्या करेक्टरिस्टिक्स है, primary key के अंदर आप डुप्लीकेट डेटा या रिडंडेंट वैल्यू, रिडंडेंट क्या होता है, डुप्लीकेट वैल्यूज, रिडंडेंट वैल्यूज नहीं डाल सकते, primary key इसको कंटेन नहीं करती है, ठीक है। जो फील्ड primary key बनता है वो डुप्लीकेट वैल्यूज को कंटेन नहीं करता है। The values of primary key in any tuple can not be null, ठीक है। अब नेक्स्ट uh, इसका करेक्टरिस्टिक्स क्या है primary key, primary key के अंदर कोई भी वैल्यू नल नहीं हो सकती, मतलब आप उसके किसी भी सेल को वैकेंट नहीं छोड़ सकते, किसी भी वैल्यू को आप जीरो नहीं बना सकते, right, okay okay. When a primary key consists of more than one attribute it is called composite primary key और concatenated primary key, okay. आप एक से ज्यादा कॉलम्स को भी क्या बना सकते हो, primary key बना सकते हो, ठीक है। जब हमारे पास एक से ज्यादा कॉलम्स कंबाइन होके primary key बनती है तो हम उसको क्या बोलते हैं, कंपोजिट primary key और कॉन्कैटेनेटेड primary key, ओके। तो primary key कौन सा कॉलम है, वो कॉलम है, वो फील्ड है जिसके अंदर यूनिक डेटा होता है, जिसमें कोई भी वैल्यू नल नहीं होती, ओके, और जो हेल्प करता है टेबल के रिकॉर्ड्स को एक दूसरे से डिफ्रेंशिएट करने में, ओके। और जब हम एक से ज्यादा कॉलम्स को कंबाइन करके primary key बनाते हैं तो उसको कंपोजिट primary key या कॉन्कैटेनेटेड primary key कहते हैं, right. Now next we have candidate key. What all the attributes in a relation that are candidates or are capable of becoming a primary key are called candidate key. Okay okay? अब candidate कीज क्या होती है? candidate कीज वो कॉलम्स होते हैं, वो एट्रीब्यूट्स होते हैं जिनके अंदर primary key बनने की कैपेबिलिटी होती है, मतलब वो primary key बन सकते हैं क्योंकि as they possesses all the characteristics of primary key, क्योंकि उसके अंदर primary key की सारी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं।
ठीक है, जो primary key की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, उसके अंदर डुप्लीकेट डुप्लीकेट डेटा ना हो, नल वैल्यूज ना हो, राइट। तो जितने भी कॉलम्स के अंदर primary key बनने की कैपेबिलिटी होती है उनको हम candidate key कहते हैं, राइट। अब यहाँ पे देखो, for example in student relation student ID, roll number and email are three candidate key. तो यहाँ पे हमारे पास थ्री कॉलम्स हैं और थ्री और you can say three attributes हैं जिनमें से जिनमें से जिन जिनके अंदर primary key बनने की कैपेबिलिटी है। स्टूडेंट आईडी के अंदर भी यूनिक डेटा है और वो नल वैल्यूज नहीं है, रोल रोल नंबर के अंदर भी यूनिक डेटा है, नल वैल्यूज नहीं है, ईमेल के अंदर भी यूनिक डेटा है और नल वैल्यूज नहीं है, राइट। तो इन तीनों फील्ड्स के अंदर क्या है, primary key बनने की कैपेबिलिटी है, इसलिए हम इन तीनों फील्ड्स को क्या आ, कहते हैं, candidate key. ये तीनों क्या है, primary key बनने के कैंडिडेट हैं। फाइन, ओके। देखो, in student relation student ID, roll number and email are three candidate keys, out of them student ID became primary key. तो हमारे पास थ्री कैंडिडेट थे तो उसमें से हमने वन चूज करके primary key बना दिया and that is student ID column, ठीक है, okay. In case of two or more candidate keys the database analyst decides one of them as the primary key for the relation. जब एक से ज्यादा कीज के अंदर, जब हमारे पास बहुत सारी कैंडिडेट कीज होती हैं, ओके, तो इस केस में डेटाबेस एनालिस्ट डिसाइड करता है कि कौन सी कौन से कॉलम को या ग्रुप ऑफ कॉलम को primary key बनाना है। फाइन, तो आपको समझ आ गया कैंडिडेट कीज कौन सी होती है। कैंडिडेट कीज वो कॉलम्स होते हैं, वो attributes होते हैं जिनके अंदर primary key बनने के, के लिए सारे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। Fine, which provide the candidature for the to become the primary key. Okay, now we have the alternate keys. Now alternate key क्या होती है? Out of candidate keys, one is chosen as the primary key. Candidate key which is not chosen as primary key is called alternate key. Okay, तो अभी हमने देखा था candidate keys कौन सी होती है जो primary key बनने के लिए कैपेबल होती है, ठीक है। तो out of candidate keys one is chosen as primary key. जितनी भी कैंडिडेट कीज थी उनमें से हमने एक को या एक से ज्यादा के ग्रुप को क्या बना दिया, primary key बना दिया। ओके, तो जो बाकी के कैंडिडेट कीज बनी बच गई हैं, जो रह गई हैं, ठीक है, वो अब क्या बन जाएंगी, alternate कीज बन जाएंगी। जैसे हमारे पास तीन कैंडिडेट कीज थी, स्टूडेंट आईडी, रोल नंबर और ईमेल, राइट। उसमें से आपने स्टूडेंट आईडी को बना दिया, स्टूडेंट आईडी को आपने बना दिया primary key, ठीक है, स्टूडेंट आईडी को आपने बना दिया primary key. तो अब हमारे पास दो कैंडिडेट्स बच गए, रोल नंबर और ईमेल।
ओके, तो अब रोल नंबर और ईमेल क्या बन गए हैं, ये दोनों बन गए alternate key. ठीक है, हमारे पास तीन candidate कीज थी जिसमें से एक को हमने चूज कर दिया primary key, तो जो बाकी के कैंडिडेट कीज बच गए, जो रह गए, उनको अब हम क्या बोलेंगे, alternate कीज। समझ आया? ठीक है, कैंडिडेट कीज में से आपने primary key को माइनस कर दिया तो आपके पास बच गया alternate keys. Fine. For example in the student relation stud ID, roll number and email are three candidate keys. हमारे पास तीन कैंडिडेट कीज थी, out of them stud ID became the primary key. Stud ID को हमने primary key बना दिया, so roll number and email became the alternate keys. ठीक है, जब हमने स्टूड आईडी को primary key बना दिया तो रोल नंबर और ईमेल अब हमारे क्या बन गए, alternate कीज। फाइन, ओके, समझ आया? जब कैंडिडेट कीज में से primary key को चूज कर लिया जाता है तो जो बाकी बची हुई कैंडिडेट कीज होती हैं उनको वो क्या बन जाती हैं, वो बन जाती हैं alternate keys. Okay, next we have foreign key. Okay, now what is foreign key? A non-key attribute whose values are derived from the primary key of some other table is known as foreign key in its current table. Foreign key क्या होती है? Foreign key वो कॉलम होता है जिसकी वैल्यूज हम किसी दूसरे टेबल की primary key से लेते हैं। समझ आया? foreign key वो कॉलम है, वो फील्ड है, ठीक है, वो attribute है जिसका डेटा, जिसकी वैल्यूज हम किसी दूसरे टेबल की primary key से लेते हैं। इस टेबल के अंदर ये क्या है, primary key नहीं है, ठीक है, बट हम इसका जो डेटा ले रहे हैं वो कहाँ से ले रहे हैं, दूसरे टेबल की primary key से ले रहे हैं। ओके, तो इस करंट टेबल के अंदर इसको हमने क्या नेम दे दिया, foreign key. foreign key कौन सी की होती है, that access, that takes its data from the primary key of some other table. Okay, In other words, a non-key attribute of a table which is the primary key of some other table is known as foreign key. इसको ये भी बोल सकते हैं, एक टेबल का non-key attribute, non-key attribute मतलब जो कोई की नहीं है, ठीक है, लेकिन दूसरे टेबल में वो क्या है, primary key है। फाइन, उसको हम क्या बोलते हैं, foreign key. Okay, simple words में आप समझो, ऐसा, ऐसा फील्ड, ऐसा कॉलम जिसकी वैल्यूज किसी और टेबल के primary key से क्या हो रही है, एक्सेस हो रही है, ड्राइव हो रही है, तो उस कॉलम को हम क्या बोलेंगे, foreign key बोलेंगे। ठीक है, here student ID attribute of table department is the foreign key. ठीक है, तो स्टूडेंट आईडी डिपार्टमेंट टेबल का क्या है, foreign key, since its values are derived from the primary key of the table student. इसको foreign key हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इसकी वैल्यू हम कहाँ से ले रहे हैं, इसकी वैल्यू कहाँ से ड्राइव हो रही है, primary key of student table, student table की primary key से। Fine, A table which contains primary key is called primary table और मास्टर टेबल। ठीक है, जिस टेबल के अंदर primary key होती है उसको हम प्राइमरी टेबल कहते हैं। ओके, और मास्टर टेबल भी आ, कह सकते हैं।
Right. And the table which contains foreign key is called foreign table और डिटेल टेबल। और जिस टेबल के अंदर foreign key होते हैं, foreign key होती है, उसे आप फॉरेन टेबल भी बोल सकते हो और डिटेल टेबल भी बोल सकते हो। ओके, समझ आया? तो foreign key क्या है? foreign key वो फील्ड है, वो कॉलम है जिसका डेटा कहाँ से एक्सेस हो रहा है, कहाँ से ड्राइव हो रहा है, किसी दूसरी टेबल की primary key से एक्सेस हो रहा है, right. Okay, we have what is SQL. Okay, SQL stand for structured query language. अभी मैंने आपको बताया था my sql क्या होता है। My sql software है, वो सॉफ्टवेयर कौन सी लैंग्वेज यूज करता है? वो सॉफ्टवेयर यूज करता है SQL, structured query language. Okay, okay. Now SQL is a standardized programming language that is used to manage relational databases and perform various operations on the data in them. ठीक है, sql क्या है? लैंग्वेज है, एक Programming लैंग्वेज है जो क्या करती है, रिलेशनल डेटाबेसेस को मैनेज करती है। ओके, और, अ, relational database means relational database को बनाने में, उसके अंदर टेबल्स क्रिएट करने में, टेबल्स के अंदर डेटा इंसर्ट करने में, ओके, हाउ यू विल, अ, अ, और डेटा को एक्सेस करने में जिस Programming लैंग्वेज का यूज होता है वो है sql. ओके, तो यहाँ पे sql क्या है? It is a programming language which is used by the MySQL software, right? SQL commands are used to create, transform, retrieve information from relational database management system. ठीक है, तो ये क्या कह रहा है? sql commands हम यूज करते हैं बनाने के लिए, क्रिएट करने के लिए, ट्रांसफॉर्म मतलब चेंज करने के लिए, रिट्राइव इंफॉर्मेशन, रिट्राइव मतलब एक्सेस करने के लिए, इंफॉर्मेशन लेने के लिए, कहाँ से? रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम से। And also to create an interface between the user and the database. अब जो ये लैंग्वेज है sql, वो क्या करती है? वो इंटरफेस बनाती है यूजर और डेटाबेस के बीच में। इंटरफेस क्या होता है? मीडियम। ठीक है, मीडियम होता है एक, एक, अ, रास्ता जिसके थ्रू आप किसी से बात करते हो। ठीक है, तो यहाँ पे हमें डेटाबेस को अगर एक्सेस करना है तो हम sql की कमांड्स का यूज करेंगे। हमें डेटाबेस के अंदर और डेटा डालना है तो अब हम sql की कमांड्स का यूज करेंगे। ओके, डेटाबेस के अंदर हमें कोई चेंज करना है तब हम sql की कमांड्स का यूज करेंगे। तो ये क्या कर रहा है? एक मीडियम है। ठीक है, sql लैंग्वेज क्या है? sql Programming लैंग्वेज एक मीडियम है और मीडियम को हम क्या बोलते हैं? इंटरफेस। ठीक है, इंटरफेस है हमारा मतलब यूजर और डेटाबेस के बीच में। ठीक है, By using SQL command, one can search any data in the database and perform other functions like create tables, add records, modify data, remove row, drop tables. तो sql command की हेल्प से आप डेटाबेस के अंदर कोई भी फंक्शन कर सकते हो। You can search any data in the database. आप डेटाबेस के अंदर कोई भी डेटा सर्च कर सकते हो और कोई भी फंक्शन कर सकते हो। आप उसके अंदर टेबल्स क्रिएट कर सकते हो, टेबल्स के अंदर रिकॉर्ड्स ऐड कर सकते हो, अगर जो पहले से डेटा है उसको आप मॉडिफाई कर सकते हो। ठीक है, आप टेबल्स की, अ, रोज को रिमूव कर सकते हो, आप कंप्लीट टेबल को रिमूव कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। Okay, so all the, um, functions Okay, all the functions you can perform with the help of structured query language, right? तो यहाँ पे हमको समझ आ गया what is MySQL and what is SQL. SQL, MySQL is a software and SQL is the language which is which is used by MySQL software, okay, to create the database and to do all the functioning of the database. Now we have classification of SQL statements. ठीक है, sql statement को हम कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं? SQL provides different types of statements और commands for different purpose. ठीक है, sql जो हमारी Programming लैंग्वेज है उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट कमांड्स है, डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन के लिए, डिफरेंट डिफरेंट पर्पस के लिए। ठीक है, these statements are classified into following categories, और जो स्टेटमेंट्स है हमने उसको डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है, right? First we have the data definition language DDL, then data manipulation language DML, data control language DCL, transaction control language TCL. Okay, तो हमने क्या किया है यहाँ पे sql commands को और you can say sql statements को डिवाइड कर दिया है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में, राइट? आपके सिलेबस में अभी डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज है और डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज है, so we are going to do these two categories of SQL command. Okay, now first we have data definition language command, that is DDL commands. Okay, DDL commands are used to define the database structure or schema. ठीक है, जो ddl commands होती हैं, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज कमांड्स होती हैं, वो किस लिए यूज होती है? वो यूज होती है डेटाबेस का स्ट्रक्चर डिफाइन करने के लिए, मतलब उसका स्ट्रक्चर बताने के लिए कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा। ओके, इसकी हेल्प से आप एक स्ट्रक्चर बनाते हो। जैसे आपको एक बॉक्स, सबसे पहले क्या एक बॉक्स बनाना है, तो DDL command, data definition language commands क्या करेंगे, वो बॉक्स को क्रिएट करेंगे। अब उस बॉक्स के अंदर जो आप डेटा डालोगे वो हम दूसरी कमांड से डालेंगे। ठीक है, सबसे पहले हमें क्या करना है, बॉक्स बनाना है। ठीक है, आप एक और एग्जाम्पल ले लो। सबसे पहले आपको बिल्डिंग बनानी है, एक स्ट्रक्चर बनाना है, फिर उसके बिल्डिंग के अंदर आपको अपना सामान डालना है, बेड, सोफा, जो भी आप डालना चाहते हो। तो सबसे पहले क्या चाहिए, एक बिल्डिंग चाहिए, एक, एक आपको हाउस चाहिए, आप हाउस बनाओगे तो ये स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पे हमने क्या करना है, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज कमांड्स की हेल्प से सबसे पहले आपको डेटाबेस का स्ट्रक्चर बनाना है, राइट। स्कीमा और structure are the same term. Okay, तो here we have example of DDL commands. हमारे पास ddl commands के, के कुछ एग्जाम्पल हैं। ddl के अंदर कौन-कौन सी कमांड्स आती हैं, बहुत सारी आती हैं, लेकिन उसमें से हमने कुछ लिए important commands. First we have create command. Okay, to create objects in the database. तो क्रिएट कमांड का क्या यूज है, क्रिएट कमांड की हेल्प से आप डेटाबेस के डेटाबेस को क्रिएट करोगे, डेटाबेस के ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट करोगे। डेटाबेस के ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, टेबल्स होते हैं, ओके, व्यूज होते हैं, राइट। तो क्रिएट कमांड की हेल्प से आप क्या करोगे, डेटाबेस को क्रिएट करोगे। To create database create tables. तो यहाँ पे क्या बन रहा है, डेटाबेस का स्ट्रक्चर बन रहा है, ये आपका डेटाबेस बना दिया, उसके अंदर आपने टेबल का स्ट्रक्चर बना दिया। आउटर क्या है आपका, डेटाबेस का स्ट्रक्चर बन गया, अंदर आपका टेबल का स्ट्रक्चर बन गया। सिंपली स्ट्रक्चर बना, अभी इसके अंदर डेटा इंसर्ट नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि ddl कमांड्स क्या करती है, it only defines the structure of the database, right. Okay, alter command, alter the structure of the databases. Okay, आपको स्ट्रक्चर में कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है, आप स्ट्रक्चर को चेंज कर दो, ऑल्टर कर दो, ऑल्टर मीन्स चेंज करना। Alter database, okay, alter database means to change the structure of the database. Alter table, आप टेबल के स्ट्रक्चर को चेंज कर सकते हो। टू ऐड अ कॉलम, आपको एक कॉलम और ऐड करना है वो ऐड कर दो। To add an integrity constraint, आपको कोई कंस्ट्रेंट उसके अंदर ऐड करना है। कंस्ट्रेंट क्या होता है, रूल्स होते हैं, फाइन। आप उसके अंदर टेबल के अंदर जो हम constraints होते हैं वो हम कब लगाते हैं, जब टेबल हम क्रिएट करते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम टेबल क्रिएशन के टाइम पर constraints को यूज करते हैं, लगाते हैं, राइट। तो आपको अंदर टेबल के अंदर कोई constraints ऐड करना है तब आप वो, वो ऑल्टर टेबल की हेल्प से कर सकते हो। टू रीडिफाइन अ कॉलम, ठीक है, किसी कॉलम का आपको डेटा टाइप चेंज करना है, साइज चेंज करना है, वैल्यू चेंज करनी है, डिफॉल्ट वैल्यू जो आपने दी है वो आप किसकी हेल्प से कर सकते हो, ऑल्टर कमांड की हेल्प से, ठीक है। Then we have drop, drop command, delete objects from the database. हमें क्या करना है, कुछ आ, कोई भी ऑब्जेक्ट डेटाबेस को डिलीट करना है या टेबल को डिलीट करना है तो हम क्या कर सकते हैं, ड्रॉप ड्रॉप कमांड का यूज कर सकते हैं। So basically data definition language commands क्या है, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज कमांड्स वो कमांड्स है जिसकी हेल्प से हम स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं, डेटाबेस का स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं, टेबल का स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं, ओके फाइन। और उस स्ट्रक्चर में कोई भी चेंज करना चाहते हैं वो चेंज हम कर सकते हैं, राइट। तो here we I have shown you some examples of DDL command, create to create the table, to create the databases, alter to change, alter command is used to make change in the structure of the database, to change, uh, to make change in the structure of the table, drop to delete the object, ठीक है, object means to delete the table, okay, to delete the database, all this, okay. So the data definitions are used to define the database structure, fine. Okay, हमने ddl command से क्या किया, ddl command से हमने डेटाबेस का स्ट्रक्चर क्रिएट कर लिया। Now we have data manipulation language commands, right. हमने डेटाबेस का स्ट्रक्चर बना लिया, राइट right? हम हम लोगों ने उसके अंदर टेबल्स का भी स्ट्रक्चर क्रिएट कर दिया। तो ये सब क्या है, एम्प्टी है अभी, ठीक है। ये this is only the structure, ये सिर्फ ढांचा है, इसके अंदर कुछ डाला नहीं गया है, ये एम्प्टी बॉक्स है और इसके अंदर भी एम्प्टी बॉक्सेस है, राइट।
So what is the use of data manipulation language commands? Data manipulation language commands in sql deals with manipulation of data records stored within the database table. Okay, तो data manipulation language commands का यूज है, इसकी हेल्प से आप डेटा स्टोर करोगे टेबल्स के अंदर। ओके, और जो भी आप डेटा के अंदर चेंज करना चाहते हो आप डेटा के अंदर चेंज कर सकते हो, right. We have created the structure of the table, we have created the structure of the tables with the help of ddl commands. Now we will insert the data with the help of dml commands, and we can also make changes in the data with the help of dml commands, right? So here are few example of D dml commands. Select, first command is select, retrieve data from the database table. Okay, तो अगर आपके डेटाबेस में कोई भी डेटा है, टेबल्स के अंदर डेटा है, तो आप सिलेक्ट कमांड की हेल्प से उनको रिट्राइव कर सकते हो। रिट्राइव मीन्स उनको एक्सेस कर सकते हो, उनको ले सकते हो। Insert, insert data into the database table, insert command की हेल्प से आप डेटा डाल सकते हो टेबल्स के अंदर, ठीक है। इंसर्ट की हेल्प से आप डेटा डाल सकते हो, सिलेक्ट की हेल्प से आप डेटा को रिट्राइव कर सकते हो, मतलब एक्सेस कर सकते हो। Update, update existing data within the database, update की हेल्प से आप डेटा को अपडेट कर सकते हो। जो भी आपको डेटा के अंदर चेंज करना है वो अपडेट है कमांड की हेल्प से आप कर सकते हो, right. Then you have delete, delete all the records from the table. अगर आपको सारे रिकॉर्ड्स डिलीट करने हैं तो आप डिलीट की हेल्प, डिलीट ऑल की हेल्प से कर सकते हो, और आपको फ्यू रिकॉर्ड्स डिलीट करने हैं तो आप क्या करोगे, पर्टिकुलर कंडीशन लगा के और डिलीट कमांड का यूज करके उसको डिलीट कर सकते हो, राइट। तो ddl कमांड्स की हेल्प से हमने स्ट्रक्चर को बनाया, डेटाबेस के स्ट्रक्चर, टेबल का स्ट्रक्चर। dml कमांड की हेल्प से हमने इसके अंदर डेटा को इंसर्ट किया, डेटा को एक्सेस किया, जो भी डेटा के अंदर चेंज करना है वो हमने किया, ठीक है। अगर डेटा को डिलीट करना है तो डिलीट किया, राइट। तो dml का, ddl command is used to create the structure of the database and the database objects, and dml command deals with the records of the database, right. तो जितना भी आप डेटाबेस के अंदर जो भी रिकॉर्ड्स है उसमें जो भी चेंजेस करना है, इंसर्ट करना है, डिलीट करना है, अपडेट करना है, एक्सेस करना है, वो आप dml कमांड की हेल्प से करोगे। ओके ओके, ये मोस्टली एक क्वेश्चन आ जाता है वन मार्क या टू मार्क का, तो मैंने यहाँ पे डिफरेंस दे दिया है, difference between the DDL and DML commands, right. तो DDL stands for data definition language, right. सबसे पहले आपने उनकी फुल फॉर्म दे दी। DML stands for data manipulation language, okay. DML क्या है, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज है। ddl क्या है, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, मतलब वो डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज मींस वो डेटा का स्ट्रक्चर डिफाइन करता है, और dml क्या है, डेटा में जो भी मैनिपुलेट करना है, जो भी मैनिपुलेशन करना है वो डिफाइन करता है, राइट।
Now we have DL, DDL. It contains commands that define the different structures in the database. ये मैंने अभी आपको बताया है। ddl करता है क्या, ddl का क्या यूज है, ये डेटाबेस का स्ट्रक्चर डिफाइन करता है और डेटाबेस के अंदर जो आप जो भी ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करना चाहते हो उनका ऑब्जेक्ट ये क्या करता है, डिफाइन करता है, बताता है, right. DML, it contains command that enables user to access and manipulate data in the database. तो dml commands क्या करते हैं, इसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, डेटा इंसर्ट कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो डी, DL क्या है, स्ट्रक्चर डिफाइन करता है, टेबल का स्ट्रक्चर, डेटाबेस का स्ट्रक्चर, और भी ऑब्जेक्ट्स आप यूज कर रहे हो उसका स्ट्रक्चर, और उसके अंदर जो डेटा है, ठीक है, डेटा के आप साथ जो भी फंक्शन करना चाहते हो वो dml आपको डिफाइन करते हैं, dml commands आपका डिफाइन करते हैं, right. Common ddl, uh, commands are create, alt, alter, drop. Common dml commands are select, insert, delete, update, right. तो ये आप एग्जांपल्स दे दोगे, राइट। तो this is all about the difference between the DDL and DML commands. The first data type is integer. Okay, this is also called as int. इसको int भी कहा जाता है। It stores positive whole numbers up to 11 digits and negative whole numbers up to 10 digit. Okay, तो जब आप इंटीजर डेटा टाइप का यूज करोगे तो इंटीजर डेटा टाइप में आप क्या स्टोर कर सकते हो, आप positive numbers, whole numbers store कर सकते हो। होल नंबर्स कौन से होते हैं, जो जीरो से स्टार्ट होते हैं अप टू इनफाइनाइट। ओके, तो आप कितने भी नंबर्स, मतलब जो इंटीजर के अगर आपको नंबर्स का यूज करना है, ओके, टेबल क्रिएशन में किसी कॉलम में आपको नंबर्स का यूज करना है तो आप वहां पे इंटीजर डेटा टाइप का यूज करोगे, ठीक है। और ये क्या स्टोर करता है, ये positive whole numbers. Whole numbers कौन से होते हैं, जो जीरो से स्टार्ट होते हैं टिल इनफाइनाइट। ओके, और इसकी क्या लिमिट है, टेन, सॉरी इलेवन डिजिट्स की आप नंबर्स ले सकते हो। इसके अंदर पॉजिटिव अगर आप होल नंबर्स ले रहे हो तो 11 डिजिट और नेगेटिव ले रहे हो तो आप 10 डिजिट तक के नंबर्स को स्टोर कर सकते हो। Okay, the range of integer is from negative 21474836482 positive 2147483 647. Okay, so simple integer data type is used to store the numbers, whole numbers. Okay, and these numbers can be po- positive as well as negative, right? Okay, now the next data type is float data type. Okay, अब float का आपने कैसे दिया है, float bracket में दिया है x y, then float. अब एक्स वाई का क्या मीनिंग है, x यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, साइज, कि टोटल साइज कितना है, जो भी आप वैल्यू ले रहे हो उसका साइज कितना है। एंड वाई क्या है, प्रिसाइशन। ओके, कि डेसिमल की बात कितने वैल्यूज, मतलब कितने डिजिट्स वो कैरी करेगा, right. Okay, float data type कहाँ पे यूज होता है, फ्लोट डेटा टाइप हम यूज करते हैं जब हमें ऐसे नंबर स्टोर करने हैं जिसके अंदर डेसिमल वैल्यू है। डेसिमल वैल्यू कौन सी होती है? फ्रैक्शनल वैल्यू। फ्रैक्शनल वैल्यू मतलब जिसके अंदर डेसिमल पॉइंट होता है। ओके, अब इंटीजर के अंदर आप फ्रैक्शनल वैल्यू को स्टोर नहीं कर सकते हो। इंटीजर के अंदर आप डॉट डेसिमल पॉइंट वाली वैल्यूज को स्टोर नहीं कर सकते हो, राइट। इसके लिए हमारे पास अलग डेटा टाइप है, that is float, right. Okay, the numbers are stored in the decimal format. Okay, कैसे नंबर्स आप स्टोर कर सकते हो इसके अंदर? डेसिमल फॉर्मेट वाले नंबर। डेसिमल फॉर्मेट वाले नम-, कौन से नंबर्स होते हैं जिसके अंदर पॉइंट, जैसे टू सेवन पॉइंट फाइव, ये क्या हो गया? डेसिमल फॉर्मेट का नंबर हो गया। अ, या फिर आप ले लो two five point two seven, okay, point हमने इसमें लगाया ना, तो ये क्या हो गया? डेसिमल फॉर्मेट का नंबर, ठीक है। Okay, the numbers are stored in the decimal format where x is the size, that is the total number of digit, and y is the precision, that is it is the number of places to the right of the decimal point. अब ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि अब जब हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं तो कैसे करते हैं? फ्लोट साइज, साइज मतलब टोटल नंबर ऑफ डिजिट, आपके नंबर में कितने डिजिट है, ओके, और जो y, y जो ये वाला पार्ट होता है, ठीक है, वो क्या रिप्रेजेंट करता है कि डेसिमल पॉइंट के बाद, ठीक है, डेसिमल पॉइंट के बाद कितने डिजिट्स आपने नंबर के अंदर लगाए हैं, कितने डिजिट्स नंबर के अंदर प्रेजेंट है। It is the number of places to the right of the decimal point, okay, मतलब डेसिमल पॉइंट के बाद कितने डिजिट्स हैं, ओके। जैसे हम एग्जांपल देते हैं, फ्लोट एट, ओके, कोमा टू, तो एट क्या हो जाएगा? Total number of digit in the numbers, ठीक है। अब इसके अंदर एट डिजिट है, ये हमारा नंबर है और इस नंबर के अंदर एट डिजिट है, one one two three four five, ठीक है, उसके बाद six, sorry six and seven, five and यहाँ पे, okay, three digit. In this example float data type stores a number that has five digit before the decimal and two digits after the decimal and one digit place for the decimal, ठीक है। अब देखो टोटल, टोटल हमारा क्या है, एट डिजिट का नंबर है, लेकिन यहाँ पे क्या देखो डेसिमल को भी एज अ डिजिट कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। अब eight total number of digit और डेसिमल के बाद कितने, अ, डिजिट है आपके, टू, तो यहाँ पे देखो सिक्स और सेवन, ये हमने हमारे टू डिजिट है और टोटल कितने हैं, टोटल है हमारे eight including decimal point. In decimal point को भी एज अ डिजिट इंक्लूड किया जाता है, अंडरस्टूड। तो, अ, अ, यहाँ पे क्या हो गया, ठीक है, इसके अंदर कितने कंप्लीट डिजिट कितने हैं, एट, और किसको मिला के, डेसिमल पॉइंट को मिला के, ठीक है। और आफ्टर डेसिमल, अ, पॉइंट हमारे पास, अ, प्रिसाइशन क्या है, टू प्रिसाइशन, मतलब टू डिजिट है, Fine. Decimal precision can go up to 24 places for a float. अब ये क्या कह रहा है कि डेसिमल के बाद आप 24 डिजिट्स भी दे सकते हो, ठीक है, जब आप फ्लोट डेटा टाइप को यूज कर रहे हो। अंडरस्टूड? जब आपको simple integer digit number, simple number store करने हैं जिसके अंदर कोई भी डेसिमल पॉइंट नहीं है तो आप इंटीजर डेटा टाइप का यूज करोगे। जब आपको डेसिमल नंबर्स और, और you can say fractional number store करने हैं तो आप कौन सा डेटा टाइप यूज करोगे? आप फ्लोट डेटा टाइप यूज करोगे। Okay, next we have char data type. Okay, तो यहाँ पे इसका फॉर्मेट है कैर एक्स और कैर साइज। ठीक है, आप इसको डिफाइन कैसे करते हो? कैर और यहाँ पे आप साइज, साइज क्या है? Number of characters, okay, in a particular column name. जैसे आपने जब हम इसको टेबल क्रिएट करते हैं तो हम कैसे लिखते हैं? जैसे हमने टेबल हमने लिया है, मान लो एक हमने कॉलम लिया है, सॉरी यहाँ पे कैर, एक कॉलम हमने लिया है, कैर नेम, कैर नेम लिया है, कैर नेम, ओके, एंड यहाँ पे आपने दे दिया ट्वेंटी, कैर नेम ट्वेंटी। ये मैंने कैर कॉलम को डिफाइन किया है, कैर नेम ट्वेंटी। ये यहाँ पे थोड़ा सा इसका <laughs> it's not visible clearly but I am telling you this is char name twenty. Okay, तो ये हमने ऐसे किया है। तो यहाँ पे जो ट्वेंटी है, ट्वेंटी क्या है? साइज है। मतलब नेम कॉलम के अंदर जब आप नेम एंटर करोगे तो उसकी मैक्सिमम लिमिट क्या है? ट्वेंटी करेक्टर्स है। मतलब एक नेम के अंदर ट्वेंटी से ज्यादा करेक्टर्स आप यूज नहीं करोगे। Twenty is the maximum limit of the name. Fine. अब अब देखते हैं what is char data type. Char data type provides fixed length memory storage. अब ये क्या कह रहा है? कैर डेटा टाइप कैसा डेटा टाइप है जो हमें एक फिक्स्ड लेंथ का मेमोरी स्टोरेज दे देता है। मतलब अगर आपने यहाँ पे कैर नेम ट्वेंटी लिखा है तो आपको ट्वेंटी ब्लॉक्स मिल गए मेमोरी के, ओके, और वो चेंज नहीं होंगे। You have got twenty blocks of the memory, right. It specifies a fixed length character string. Okay, अब इसका ये फिक्स है, char name twenty means it is fix. Name चाहे आप, जैसे मैंने इसमें नेम एंटर कराया Amit, A M I T Amit, ठीक है, तो अमित के अंदर क्या है? फोर करेक्टर्स है, राइट। अमित के अंदर हमारे पास क्या है? फोर करेक्टर्स है, लेकिन मैं कैर नेम ट्वेंटी डिक्लेयर कर चुकी हूँ, तो ये जो स्टार्टिंग के फोर ब्लॉक्स हैं उसके अंदर अमित आ जाएगा और बाकी के बचे हुए सिक्सटीन ब्लॉक्स हैं उनको रिलीज नहीं करेगा, राइट। उनको एज इट इज अपने पास ही स्टोर करके रखेगा। Are you getting? इसलिए कैर को क्या बोलते हैं? Fixed length character string. Okay, the char data type can store a maximum of 255 characters. Char data type अगर आप यूज कर रहे हो तो आप जो मैक्सिमम लिमिट है करेक्टर स्टोर करने की वो क्या है? 255 करेक्टर्स आप एक पर्टिकुलर वैल्यू में स्टोर कर सकते हो, right? If the value entered is shorter than its length x, then blanks are added. Okay, जो मैंने अभी आपको बताया कि आपने डिक्लेयर कर दिया कैर नेम 20, it is just an example, आपने कैर नेम 20 कर दिया तो और आपके नेम में सिर्फ 4 करेक्टर्स थे, 4 स्टोर हो जाएँगे। उसके बाद जो 16 ब्लॉक्स हैं, जो ब्लैंक्स हैं, वो भी इसके अंदर ही ऐड होके रहेंगे, वो रिलीज नहीं होते हैं। Fine. We should use char data type in a column while using fixed length data in the column like phone number, area code, etcetera. इसलिए क्या कहते हैं, कैर डेटा टाइप आप यूज कर रहे हो तो तभी यूज करना चाहिए जब आपको पता हो कि इसकी लेंथ क्या है। जैसे फोन नंबर हमें पता है कितने नंबर्स का फोन, कितने करेक्टर, मतलब कितने उसके अंदर करेक्टर्स आएँगे, तो फोन नंबर हो गया। एरिया का कोड आपको पता है कि फोर, इसके अंदर 4 करेक्टर्स होंगे या 5 करेक्टर्स होंगे, तो उसमें आप कैर डेटा टाइप यूज कर सकते हो, राइट। तो कैर डेटा टाइप क्या होता है, फिक्स लेंथ मेमोरी स्टोरेज होता है, ठीक है, ओके, एक फिक्स लेंथ करेक्टर स्ट्रिंग को स्टोर करता है, राइट। तो कैर डेटा टाइप आपको कहाँ यूज करना है, वहाँ जहाँ पे आपको पहले से पता है कि इस पर्टिकुलर कॉलम में, पर्टिकुलर वैल्यू में कितने करेक्टर्स आएँगे। अदरवाइज क्या होगा, it is just a wastage of memory. आपने कैर नेम 20 लिख दिया, उसके बाद आपने फर्स्ट, फर्स्ट कॉलम में आपने जो वैल्यू डाली 4, जो फर्स्ट नेम था वो 4 करेक्टर्स का था, सेकंड नेम था आपका 5 करेक्टर्स का था, तो क्या होगा, बाकी की 15 जो ब्लॉक्स है वो मेमोरी ब्लॉक्स है कि वो, वो क्या हो गए, वो फिक्स हो गए, वो कैर क्या करता है, रिलीज नहीं करेगा। Fine, okay. Next we have varchar. Okay, varchar data type provides variable length memory storage. अब varchar क्या होता है, ये it this data type also stores character value. Char के अंदर क्या है, हम करेक्टर वैल्यू को स्टोर करते हैं, varchar के अंदर भी हम लोग करेक्टर वैल्यू को स्टोर करते हैं, right. It specifies a variable length character string. अब इसमें क्या है, इसमें आप कोई भी वैल्यू जो इसको डिफाइन करते हो वो क्या होता है, वेरिएबल लेंथ की। अगर मैंने इसको कर दिया वेर कैर, इसके आगे वेर लगा देते हैं, ठीक है, V A R, because ओहो this is not clearly visible, I am trying to write it. आपने लिखा varchar, okay, varchar, okay, name N A M E name, twenty, let us suppose you have written varchar, आपने डिक्लेयर किया है कोई किसी भी कॉलम को varchar 20, ठीक है। तो अब अगर आपका नेम है Amit, A M I T Amit, क्या है, 4 कैरेक्टर्स का नेम है, ठीक है। तो क्या होगा, बाकी के 16 जो उसके अंदर आप जो ब्लॉक्स है, मेमोरी ब्लॉक्स है, क्या करेगा varchar उसको रिलीज कर देगा, so that it can be used by some other function, some other thing, right. तो varchar का क्या, अ, क्या फायदा है, इसको यूज करने से आपका मेमोरी वेस्टेज नहीं होता है, ठीक है। The varchar data type can store maximum of 65,535 characters और इसकी लिमिट भी ज़्यादा है, इसमें आप ज़्यादा कैरेक्टर्स, अ, स्टोर कर सकते हो। No blanks are added if the length is shorter than the maximum length x, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है, कोई भी ब्लैंक ऐड नहीं होता, मेमोरी ब्लॉक इसके अंदर ऐड नहीं होगा, ठीक है। जितनी इसके अंदर आप, अ, जितना एक पर्टिकुलर वैल्यू के अंदर कैरेक्टर्स होंगे सिर्फ उतनी ही मेमोरी यूज होगी, बाकी की मेमोरी क्या होती है, रिलीज हो जाती है, राइट। कोई भी ब्लैंक इसके अंदर ऐड नहीं होता है, right. Varchar will take only the required storage for the actual number of characters entered in that column. Okay, तो मैंने अभी आपको बताया कि सिर्फ जितना उसको मेमोरी स्पेस चाहिए कैरेक्टर्स स्टोर करने के लिए सिर्फ उतना ही लेता है, बाकी की मेमोरी वो रिलीज कर देता है, right. We should use varchar data type in a column while using variable length data in the column like name, address, designation. तो varchar का मोस्टली यूज कहाँ करते हैं, जहाँ पे हमें पता नहीं है कि जो कॉलम्स के अंदर वैल्यूज आएँगी उसमें कितने कैरेक्टर्स आएँगे, because there is no wastage of memory, तो हम varchar use करते हैं चाहे उसके अंदर कितने भी आए। अगर ज़्यादा करेक्टर्स हैं, ठीक है, तो वो उतना ऑक्यूपाई कर लेगी, अगर लेस करेक्टर्स हैं तो बाकी की मेमोरी क्या कर देगा, varchar release कर देगा। Okay, next we have date data type. Okay, इसका यूज कहाँ करते हैं, जब हमें डेट को स्टोर करना है, ठीक है, टेबल के अंदर डेटाबेस में। This date, this data type is used to store a date in the format year, month and day. Okay, तो अगर आपको डेट स्टोर करनी है तो किस फॉर्मेट में आएगी, year, month, day. It stores year, month and date values. The date values to be entered are to be enclosed in curly brackets or with single quotation marks. ठीक है, तो अगर आप डेट स्टोर कर रहे हो तो क्या उसकी, अ, कंडीशन है, कैसे करनी है, या तो आप डेट को, अ, सिंगल कोटेशन मार्क में स्टोर, अ, एनक्लोज करोगे या डबल कोटेशन मार्क में भी एनक्लोज कर सकते हो, या फिर आप इसको कर्ली ब्रैकेट्स में स्टोर करोगे। ठीक है, और फॉर्मेट क्या होगा, फॉर्मेट होगा आपका ईयर, जैसे यहाँ पे हमारा आ गया 2022, ओके, देन मंथ आ गया आपका zero two and day आपका आ गया two seven twenty seven. Okay, तो इस फॉर्मेट में आप इसको डेट को स्टोर करोगे, right. Okay, next we have boolean data type. This data type is used to is used for storing logical values, either true or false in both upper and lower case. ठीक है, अगर आपको क्या करना है, आपको yes no store करना है या true false store करना है, तो वहां पे आप कौन सा डेटा टाइप यूज करोगे, आप बूलियन डेटा टाइप यूज करोगे, राइट। तो बूलियन डेटा टाइप में किस फॉर्म में आप वैल्यू स्टोर करोगे, आ, आ, आप इधर आप, अ, उसको करोगे ट्रू फॉल्स, ट्रू और फॉल्स, राइट, ओके। और आप येस एंड नो की फॉर्म में भी डेटा को स्टोर कर सकते हो, येस और नो भी आप कर सकते हो, फाइन, ओके। तो अगर आपको, अ, सिंपली इस टाइप का डेटा स्टोर करना है, true false logical data, uh, store करना है, ट्रू फॉल्स और येस और नो, तो आप बुलियन डेटा टाइप का यूज करोगे, ओके।
constraints वो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो sql की टेबल के क्रिएशन के टाइम पर या sql टेबल के अल्ट्रेशन के टाइम पर उनके फील्ड्स पर अप्लाई किया जाता है, राइट। तो कंस्ट्रेंट यहाँ पर क्या है, constraint are defined as the checks और conditions that are applied to the columns और फील्ड्स ऑफ द टेबल। तो वो रूल्स हैं, वो कंडीशंस हैं जो अप्लाई किए जाते हैं कहाँ पर, टेबल के कॉलम्स पर, right. To limit the type of the data that we are entering, कि किस टाइप का डेटा हम एंटर करना चाहते हैं, हम डुप्लीकेट डेटा एंटर करना चाहते हैं या नहीं, हम नल डेटा एंटर करना चाहते हैं या नहीं। तो डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस के अकॉर्डिंग sql constraints को sql की टेबल के फील्ड्स पर लगाया जाता है, okay. The constraint applied to maintain data integrity are also known as integrity constraint. तो यहाँ पे जो कंस्ट्रेंट का मेन रूल क्या, मेन जो यूज है वो क्या है, डेटा इंटीग्रिटी को मेंटेन करना, fine. That's why sql constraint को आप इंटीग्रिटी constraints भी कहते हैं। Now, constraints can be specified when the table is created with the create table statement. अब constraint को आप कहाँ कहाँ यूज कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो, जब आप टेबल को क्रिएट करते हो तब आप constraints को टेबल के ऊपर अप्लाई कर सकते हो, और after the table is created with the alter table statement, या फिर टेबल क्रिएट हो चुकी है तो आप ऑल्टर, ऑल्टर टेबल स्टेटमेंट के साथ कंस्ट्रेंट को अप्लाई कर सकते हो टेबल के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या डिस्कस करेंगे, we will focus on the following constraint. तो अकॉर्डिंग टू द सिलेबस हम यहाँ पर not null, unique and primary key constraint को डिस्कस करेंगे, प्रैक्टिकली करेंगे, okay. So let us start. सबसे पहले मैं यहाँ पे कमांड देती हूँ शो डेटाबेसेस, राइट। आपके पास सारे डेटाबेस आ गए हैं, तो इनमें से हम कोई भी एक डेटाबेस यूज़ कर लेते हैं। मान लो मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया use my DB, fine, okay. Now we will create a table. अब हम क्या करेंगे, एक टेबल क्रिएट करते हैं।
पहले इसमें टेबल देख लेते हैं, माई डी बी में कौन सी टेबल है, शो टेबल्स। तो स्टूडेंट टेबल ऑलरेडी है इसके अंदर, तो मैं यहाँ पे एक न्यू टेबल क्रिएट करती हूँ, क्रिएट टेबल स्टूड, राइट। मैंने स्टूड नेम ले लिया टेबल का, इसमें मैं ले लेती हूँ रोल नंबर, रोल नंबर आपने इंट ले लिया, ओके। नेक्स्ट फील्ड में ले लेती हूँ स्टूडेंट नेम, ओके, उसको हम ले लेते हैं varchar thirty, okay, and then we are taking marks, marks हम ले लेते हैं float. So we have created one table here, ठीक है। हमने एक टेबल क्रिएट की है। मैंने यहाँ पे टेबल क्यों क्रिएट किया है? मैंने टेबल इसलिए क्रिएट किया है कि मैं आपको बता सकूँ कि बाय डिफ़ॉल्ट आप एक टेबल के अंदर नल वैल्यू भी इंसर्ट कर सकते हो और डुप्लीकेट वैल्यू भी इंसर्ट कर सकते हो, okay. By default our table can contain null values as well as duplicate values, right. तो यहाँ पे हम इसके अंदर डेटा डालते हैं, insert into stud values, okay, roll number 1 ले लिया हमने, ओके, एंड यहाँ पे आपने नेम ले लो रोहन, फाइन, एंड आपने इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं, हाँ, और नेम आपने, सॉरी मार्क्स ले लिया आपने 90, फाइन, ओके। अब मैं इसको फिर से, मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे डेटा को डुप्लीकेट कर रही हूँ। ये जो मैंने एक रिकॉर्ड पहले इंसर्ट किया था इसको मैं दोबारा से इंसर्ट कर रही हूँ, हो गया इंसर्ट। अगर मैं करती हूँ सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूड, ठीक है। अब देखो सेम रिकॉर्ड्स इंसर्ट हुए हैं, डुप्लीकेट डेटा ये ले रही है टेबल। तो आप constraints क्यों यूज़ करते हो, जिससे कि आप इस डुप्लीकेशन को इस, अ, रोक सको, ठीक है, रिडंडेंसी को आप रोक सको, ठीक है। अब यहाँ पे फर्स्ट देखो डुप्लीकेशन ऑफ डेटा यहाँ पे हो रहा है। सेकंड मैं क्या करती हूँ, अगर मैं किसी फील्ड को, अ, क्या करना चाहती हूँ, नल छोड़ना चाहती हूँ, वो भी मैं कर सकती हूँ। इंसर्ट इनटू स्टूड, स्टूड में मैंने ले लिया S name, okay, and marks, दो इसके अंदर फील्ड्स ले लिए। वैल्यूज मैंने नेम यहाँ पे ले लिया ने, नेहा, फाइन, और और मार्क्स मैंने यहाँ पे ले लिए 80। ठीक है, हो गई रो इंसर्ट। अगर आप करते हो आप सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, देखो नल वैल्यू भी आ गई है, राइट। तो बाय डिफ़ॉल्ट एक टेबल नल वैल्यू भी लेती है, आप उसके अंदर इंसर्ट कर सकते हो और डुप्लीकेट डेटा भी आप उसके अंदर इंसर्ट कर सकते हो। ओके, तो अब मैं आपको क्या दिखाऊंगी यहाँ पे कि आप कैसे नॉट नल कंस्ट्रेंट का यूज़ करके नल वैल्यूज़ को अवॉइड कर सकते हो। अभी तो इजीली वो नल वैल्यूज़ ले रही है टेबल आपकी, राइट। लेकिन अगर आप क्या करते हो, नॉल, नॉट नल कंस्ट्रेंट को किसी भी कॉलम के ऊपर अप्लाई करते हो तो वो कॉलम नल वैल्यू को एक्सेप्ट नहीं करेगा, वो एरर शो कर देगा, राइट। तो हम अपना क्या करते हैं, एक टेबल क्रिएट करते हैं। टेबल क्रिएशन के टाइम पे मैं आपको सिखा रही हूँ कि आप कंस्ट्रेंट कैसे लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमने किया C R E A T E create table stud one, right. मैंने यहाँ पे ले लिया roll number, roll number int not null, fine. मैंने रोल नंबर फील्ड पे लगा दिया नॉट नल कंस्ट्रेंट, ओके। आप एक से ज़्यादा फील्ड पर भी लगा सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही फील्ड पे आप लगा सकते हो, एक ही कॉलम पे लगा सकते हो, एक से ज़्यादा कितने भी कॉलम पे आप चाहो वहाँ उस उतने कॉलम्स में आप नॉट नल कंस्ट्रेंट का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। वेर केयर ले लेते हैं, वेर केयर इसको मैंने ले लिया 30, okay, and then marks float, right. आपने टेबल क्रिएट की है यहाँ पे स्टूड वन, ओके। अब इसके अंदर डेटा हम इंसर्ट करते हैं, insert into stud one values, okay. First आपने रोल नंबर 1 ले लिया, देन आपने यहाँ पे ले लिया रोहन एंड मार्क्स ले लिया आपने 80, fine. Second, second S name and marks values, और यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, 1 को हटा देती हूँ एंड यहाँ पे ले लिया मैंने नेहा और मार्क्स ले लिए 90, ओके। तो यहाँ इस लाइन के अंदर, इस स्टेटमेंट के अंदर मैं क्या कर रही हूँ, मैं रोल नंबर कॉलम जो मैंने नॉट नल स्पेसिफाई किया है, राइट, उसको कोई वैल्यू नहीं दे रही हूँ, ओके। अर्लियर जब हमने ऐसा किया था तो टेबल ने नल वैल्यू को एक्सेप्ट किया था, राइट, नल, अ, इसको एम्प्टी हम छोड़ सकते थे। अब हमने क्या किया, नॉट नल कंस्ट्रेंट को अप्लाई किया है। अब देखो क्या होगा, एरर आएगी। मैं इसको जब एंटर करूंगी, देखो यहाँ पे क्या आई है आपकी error, roll field roll number doesn't have a default value. ये क्या कह रहा है, या तो आप रोल नंबर कॉलम को एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू दो। डिफ़ॉल्ट वैल्यू कौन सी वैल्यू होती है, अगर आप फील्ड को एम्प्टी छोड़ते हो और डिफ़ॉल्ट वैल्यू अप्लाई करते हो तो वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू आ जाती है। फाइन, ओके। तो यहाँ पे आपको इस फील्ड को वैल्यू देनी ही देनी है, अदरवाइज एरर आ जाएगी। फाइन, तो अगर देखो, अगर आप इसमें नेक्स्ट रिकॉर्ड इंसर्ट करते हो, insert into stud one, okay, stud one values, stud one मैं कॉलम रोल नंबर ले लेती हूँ। रोल नंबर को आप वैकेंट नहीं छोड़ सकते, रोल नंबर ले लिया मैंने, ठीक है, और मैंने ले लिया S name, S name, fine, values, और रोल नंबर में आपने टू दे दिया और नेम में आपने दे दिया नेहा। फाइन, देखो अब इसने रिकॉर्ड ले लिया, क्यों? क्योंकि जो हमने नॉट नल कंस्ट्रेंट अप्लाई किया था वो रोल नंबर कॉलम के ऊपर किया था, राइट। अब अगर आप अपनी टेबल को देखते हो, select right star from stud one, तो आ गया है। मार्क्स कॉलम में ये नल वैल्यू ले रहा है, बट रोल नंबर में, में ये है, ये नल वैल्यू नहीं ले रहा है, ठीक है। तो नॉट नल कंस्ट्रेंट अगर आप किसी कॉलम पे अप्लाई करते हो, किसी फील्ड पे अप्लाई करते हो, तो वो फील्ड नल वैल्यू एक्सेप्ट नहीं करेगा। Fine, next we have unique constraint, ठीक है। तो unique constraint में क्या होता है, जब आप किसी टेबल के कॉलम पे unique constraint अप्लाई करते हो तो वो कॉलम डुप्लीकेट वैल्यूज़ को कंटेन नहीं करता है, आप उसके अंदर डुप्लीकेट वैल्यूज़ को एंटर नहीं कर सकते हो, राइट। तो मैंने यहाँ पे कर लिया create table stud two, right, roll number int S name varchar thirty ले लो, और इसको हम कर देते हैं यूनिक, इसको हमने कर दिया unique marks float. Fine, okay. हमने क्या किया है, एस नेम कॉलम को यूनिक अप्लाई कर दिया है, unique constraint S name column पे अप्लाई कर दिया, राइट। अब आप अगर इंसर्ट करते हो, insert into stud two values, okay, one, then मैंने दे दिया नेम रीता, एंड मार्क्स दे दी मैंने सेवेंटी। फाइन, ओके, ओहो सेमी कॉलन, अभी एरर आ जाएगी आपकी बिकॉज, हम्म, ठीक है, वैल्यू इंसर्ट हो गई है। फाइन, अब क्या करना है आपको, मैंने अगर अगेन यही सेम वैल्यू इंसर्ट कर, करनी चाहिए, ठीक है, तो क्या होगा, ये वैल्यू सेम इंसर्ट नहीं होगी क्योंकि रीता रीता आप कॉलम के अंदर सेम नहीं ले सकते। अगर मैं एंटर प्रेस करती हूँ, देखो आ गया duplicate entry Rita for the key stud two S name, आप नहीं कर सकते। फाइन, लेकिन अगर आप सेम वैल्यूज करोगे यहाँ पर, ठीक है, मैं यहाँ पे इसको करती हूँ, अगर मैंने यहाँ पे कर दिया वन, वन ही रहने दिया और यहाँ पे मैंने रोहन कर दिया, लेट सपोज नेम मैंने चेंज कर दिया, ओके, और मैंने मार्क्स कर दिए एट्टी। फाइन, इस केस में क्या होगा, जो आपका फर्स्ट कॉलम है रोल नंबर, वो भी डुप्लीकेट वैल्यू कंटेन कर सकता है और मार्क्स भी, लेकिन एस नेम नहीं कर सकता। अगर मैं एंटर प्रेस करती हूँ, देखो डेटा उसने ले लिया है, select star, select star from stud two, right, आ गया। देखो रोल नंबर कॉलम में भी डुप्लीकेट वैल्यूज है, मार्क्स कॉलम में भी डुप्लीकेट वैल्यू है, ठीक है, लेकिन एस नेम जो आपका कॉलम है वो डुप्लीकेट वैल्यूज कंटेन नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर आपने unique constraint अप्लाई किया है। फाइन, नेक्स्ट हमारा है primary key constraint. Primary key constraint अगर आप किसी टेबल पे, टेबल की कॉलम पे अप्लाई करते हो तो वो उस टेबल का primary key बन जाता है और आपकी करेक्टरिस्टिक्स हैं primary key डुप्लीकेट वैल्यूज़ को कंटेन नहीं करती है और नल वैल्यूज़ को कंटेन नहीं करती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, टेबल क्रिएट करते हैं, क्रिएट टेबल स्टूड थ्री, ओके, इसमें अगेन रोल नंबर आपने ले लिया int primary key, fine, then S name varchar ले लो, वेर केयर थर्टी, एंड यहाँ पे हम ले लेंगे मार्क्स फ्लोट। फाइन, तो ये आपकी टेबल क्रिएट हो गई है। Okay, now we will insert the data, insert into stud three values, right, roll number one, okay, name Rohan and marks आपने दे दिया नाइन्टी, फाइन, ओके। अगर मैं चाहूँ, मैं चाहती हूँ डुप्लीकेट वैल्यूज़ को एंटर करना, फाइन, तो मैंने क्या, मैं क्या कर रही हूँ, primary key कॉलम के अंदर वन को फिर से इंसर्ट कर रही हूँ, राइट। तो क्या होगा, यहाँ पे एरर आ जाएगी। देखो अगर मैं एंटर प्रेस करती हूँ, एरर आ गया है, duplicate entry one for the key stud primary, right. तो आपका रोल नंबर क्या है, primary key है, आप उसके अंदर डुप्लीकेट वैल्यूज़ नहीं डाल सकते। ओके, अगर मैं क्या करती हूँ, यहाँ से वन को हटा के टू कर देती हूँ, फाइन। और लेट सपोज अगर मैं नेम सेम रहने देती हूँ और मैं मार्क्स भी सेम रहने देती हूँ, तो क्या ये एंटर करेगा? यस, एंटर करेगा, क्योंकि यहाँ पे रोल नंबर है आपका primary key, उसमें आप डुप्लीकेट डेटा नहीं डाल सकते। देखो आगे वैल्यू, राइट। अगर आप यहाँ पे करते हो select star from stud three, data आ रहा है, बस primary key के अंदर आप डुप्लीकेट डेटा को नहीं डाल सकते। ओके, सेम वे मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, इंसर्ट इनटू स्टूड थ्री, क्या ले लिया मैंने, एस नेम, ओके, और मार्क्स वैल्यूज। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, primary key को नल वैल्यू देने की कोशिश कर रही हूँ, जो वो नहीं लेगा, एरर आएगी। I am showing you that error, ठीक है। मैंने नेम में ले लिया पूजा एंड मार्क्स ले लिए सेवेंटी। अगर मैं ये एग्जीक्यूट करूँगी, ठीक है, तो क्या होगा, मेरी एरर आएगी यहाँ पे। देखो यहाँ पे आ गई field roll number doesn't have a default value, या तो उसके अंदर कोई डिफॉल्ट वैल्यू होनी चाहिए। डिफॉल्ट वैल्यू क्या होती है, अगर आप फील्ड को वैकेंट छोड़ते हो, एम्प्टी छोड़ते हो, तो उसके प्लेस पे डिफॉल्ट वैल्यू हो जाती है नल नल वैल्यू के प्लेस पे, राइट। तो यहाँ पे हमारी रोल नंबर क्या है, primary key है, वो नल वैल्यू एक्सेप्ट नहीं करेगी, फाइन। लेकिन अगर मैं करती हूँ insert into stud three roll number S name values, roll number में मैंने टू दिया क्योंकि डुप्लीकेट डेटा नहीं दे सकते। हम पहले हमने क्या दिया था, वन दिया था, ओके, एंड then आप नेम दे दो टीना। अब देखो टू, टू आपने दिया हुआ है इसके अंदर, आई थिंक आपने टू में, हाँ टू दिया हुआ है, आपने टू दिया हुआ है, तो देखो यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू को एंटर नहीं कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे ओके, तो यहाँ पे देखो आपका मार्क्स में तो नल आ गया है, बट आपका रोल नंबर कॉलम में डुप्लीकेट वैल्यू भी आप इंसर्ट नहीं कर सकते, ना ही आप नल वैल्यू को इंसर्ट कर सकते हो। क्यों? क्योंकि आपका रोल नंबर कॉलम क्या है, आपका primary key कॉलम है, फाइन।
कमांड हमारी क्या है, we will create database. Okay, हम क्या क्रिएट करेंगे, डेटाबेस क्रिएट करेंगे। C R E A T E create database.
Okay, आप अपने डेटाबेस का नेम कुछ भी रख सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे रख लिया D B one, right, okay, semicolon, press enter. क्या हुआ है, आपका डेटाबेस क्रिएट हो गया है। अगर आपको देखना है कि आपका डेटाबेस क्रिएट हुआ है कि नहीं हुआ है, तो आप कौन सी कमांड यूज करोगे, आप लिखोगे S H O W show, okay, databases. तो ये जितने भी डेटाबेसेस स्टोर होंगे, ओके, इस सॉफ्टवेयर में, वो क्या होंगे, ये शो कर देगा, राइट। देखो यहाँ पे आ गया। अभी आपने कौन सा क्रिएट किया था, डीबी वन, तो ये देखो डीबी वन शो कर रहा है, डीबी ऑलरेडी बना हुआ है, एम्प्लॉय बना हुआ है, ओके। बाय डिफॉल्ट जो सिस्टम ने, इस एप्लीकेशन प्रोग्राम ने दिया है वो इंफॉर्मेशन स्कीमा है, my SQL performance schema sys, fine, okay. आपने क्या किया, डेटाबेस क्रिएट किया, फिर आपने देखा कि डेटाबेस बना है कि नहीं बना है, ओके। या फिर आप जितने भी डेटाबेसेस है सबको देखना चाहते हो तो आप शो डेटाबेसेस कमांड का यूज करोगे, फाइन। अब हमें क्या करना है, डेटाबेस का यूज क्या होता है, डेटाबेस में आप क्या करते हो, उसके अंदर आप टेबल इंसर्ट करते हो, फाइन। तो अभी हम क्या करेंगे, डेटाबेस को ओपन करेंगे, और डेटाबेस को ओपन करने के लिए कमांड क्या होती है, यूज, राइट, एंड डेटाबेस का नेम। तो यहाँ पे हमने कौन सा डेटाबेस बनाया था, D B one, okay, semicolon, right. अब देखो, अब आपका डेटाबेस क्या हो चुका है, ओपन हो चुका है, ओके। अगर आप क्या चाहते हो, आप डेटाबेस को डिलीट करना चाहते हो, फाइन, इसको रिमूव करना चाहते हो, ओके, तो आप क्या कर सकते हो, आप ड्रॉप कमांड का यूज कर सकते हो। लाइक मैं यहाँ पे दे दूं drop database D B one, fine, okay. मैंने क्या किया, drop database DB one, fine. अब देखो, अब हम अगेन क्या करेंगे, शो डेटाबेसेस करके देखेंगे कि ये डेटाबेस डिलीट हुआ है या नहीं हुआ है, फाइन। अब देखो, सो आप शो डेटाबेसेस करोगे, अब यह आपको डीबी वन इसके अंदर नहीं मिलेगा, राइट, क्योंकि वो क्या हो चुका है, वो डिलीट हो चुका है। तो हम क्या करते हैं, कोई दूसरा डेटाबेस यूज कर लेते हैं। इसमें ऑलरेडी डीबी बना हुआ है तो हम डीबी को यूज कर लेते हैं, यूज डीबी, फाइन। अब देखो, ये sql क्या है, sql केस सेंसिटिव लैंग्वेज नहीं है। आप इसके अंदर कैपिटल लेटर्स में भी लिख सकते हो, आप इसके अंदर स्मॉल लेटर्स में भी लिख सकते हो और मिक्स ऑफ बोथ भी कर सकते हो। इसके अंदर कोई भी एरर शो ये नहीं करेगा because ये केस सेंसिटिव नहीं है, राइट, ओके। नाउ मैंने क्या किया, डीबी यूज किया, ओके। अगर मैं चाहती हूँ कि मैं इसके अंदर देखूं कि डीबी के अंदर कितनी टेबल्स हैं, राइट, तो मैं शो टेबल्स कर सकती हूँ, S H O W show tables, right. तो ये मुझे बता देगा कि डीबी डेटाबेस के अंदर कितनी टेबल्स हैं। फाइन। अब देखो ये एम्प्टी सेट है, मतलब ये डेटाबेस क्या है, एम्प्टी है, अभी इसके अंदर एक भी टेबल नहीं है। तो नेक्स्ट कमांड हम क्या करते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं क्रिएट टेबल। फाइन। तो आप टेबल कैसे क्रिएट करेंगे? टेबल क्रिएट करने के लिए आप कमांड लिखेंगे C R E A T E create, okay, table, okay, and table का नेम। तो हम एक टेबल बना लेते हैं student, create table student, press enter. Next line में आप क्या करोगे, शिफ्ट प्लस नंबर नाइन, तो आपका क्या आ जाएगा, circular bracket, okay, shift plus number nine. यहाँ पे आप टेबल के कॉलम्स बनाओगे, मैंने बना लिया रोल नंबर, ओके, उसको मैं ले लेती हूँ इन टाइप का इंटीजर, इंटीजर वैल्यू स्टोर करेगा, ओके। सेकंड कॉलम हमने ले लिया एस नेम, एस नेम हमने ले लिया varchar, varchar thirty, okay, varchar thirty लिया है, फाइन। तो क्या होगा अगर इसमें, अगर मान लो आपने एक नेम स्टोर किया अमित, अमित ने कितने लेटर्स, कितना स्पेस ऑक्यूपाई किया, one A M I T, okay, one four, four characters का स्पेस इसने लिया है, तो बाकी का जितना स्पेस बचेगा वो क्या होगा, वेर कैर रिलीज कर देता है, राइट। तो इसलिए हम वेर कैर का यूज करते हैं। अगर आप कैर यूज करते हैं तो कैर क्या करता है, जितना भी आप उसको स्पेस दोगे, जितनी लिमिट दोगे, वो उसको ऑक्यूपाई करके रखता है, राइट। तो उसमें क्या होता है, मेमोरी ज्यादा लगती है, ओके। हमने यहाँ पे ले लिया date of birth, date, okay, and last ले लो आप मार्क्स। मार्क्स हम ले लेते हैं फ्लोट में, जिससे इसके अंदर डेसिमल वैल्यूज भी हम डाल सकें, फ्रैक्शनल वैल्यूज भी हम डाल सकें, and circular bracket in the end, और उसके बाद आप क्या करोगे, सेमी कॉलन। फाइन। अब ये आपकी टेबल बन चुकी है। अगर आप देखना चाहते हो कि आपकी टेबल का स्ट्रक्चर क्या है, तो आप कौन सी कमांड दोगे, आप describe table, D E S C R I B E, describe table name, ठीक है, आप टे, टेबल का नेम दोगे, फाइन। तो यहाँ पे आप डिस्क्राइब टेबल नेम, जैसे हमारी टेबल क्या है, स्टूडेंट, ऐसे भी दे सकते हो, या फिर आप simple D E S C, D E S C student, ठीक है, table name, table name D E S C, या तो आप डिस्क्राइब स्टूडेंट लिखो जो टेबल नेम है, या फिर आप D E S C student, fine. अब यहाँ पे आप देखो आपका क्या आ गया, सेमी कॉलन। ये देखो आपका टेबल का स्ट्रक्चर आ गया है कि जो स्टूडेंट टेबल है यहाँ पे देखो उसमें आ, कितने कॉलम्स है, रोल नंबर, कॉलम्स को क्या कहा जाता है, फील्ड, ठीक है, S name, DOB, marks, fine. और उसके टाइप दिए हुए हैं, कौन, कौन सा डेटा टाइप है, integer, varchar, date and float, okay. And They can contain null values, किसी को भी हमने की डिफाइन नहीं किया है। ओके, बाय डिफॉल्ट इनका अभी डिफॉल्ट वैल्यू क्या है, नल है, क्योंकि हमने इसके अंदर क्या अभी कोई भी डेटा एंटर नहीं किया है। फाइन, तो अब क्या है, अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, वैल्यूज इंसर्ट करेंगे, डेटा इंसर्ट करेंगे। ओके, तो फर्स्ट मेथड अपना यूज करते हैं, insert into student. Insert into student क्या है, टेबल का नेम, ठीक है। वैल्यूज, वैल्यूज अब आपको ये ध्यान रखना है जब आप वैल्यूज इंसर्ट करोगे कि कौन सा कॉलम कब आ रहा है। तो सबसे पहले मेरा रोल नंबर आ रहा है, तो आप उसके अंदर इंटीजर वैल्यू डालोगे, ठीक है। फिर आपने लिया नेम, एस नेम, तो यहाँ पे आप जो क्या है, एस नेम क्या है, करेक्टर वैल्यू है, तो आप करेक्टर वैल्यू किसमें लोगे, आप उसको डबल कोट्स या सिंगल कोट्स में लोगे, ठीक है। ये हमेशा ध्यान रखना है कि इसको डबल कोट्स या सिंगल कोट्स में लेना है। फाइन। फिर आपका, आपका नेक्स्ट कॉलम क्या है, डेट ऑफ बर्थ, तो इसको भी आप डबल डेट भी आप क्या लोगे, कोट्स के अंदर लोगे, डबल कोट्स या सिंगल कोट्स में लोगे, राइट। ओके, एंड नेक्स्ट आपका क्या है, मार्क्स, तो मार्क्स मैंने ले ली यहाँ पे 78। फाइन। देखो अब एक, एक रो आपने एक रिकॉर्ड इंसर्ट कर दिया है। फाइन। अब मैंने एरो की से क्या किया है, इसको रिपीट करा दिया है। अब मैं नेम इंटेंशनली दो बार ले रही हूँ, रोहन, ठीक है। और आप डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हो यहाँ पे, टू थाउजेंड फाइव सिक्स कर लो इसको, इसको आप 8 कर लो, इसको आप 9 कर लो। तो डेट ऑफ बर्थ आपने जो दिया है वो किसमें दिया है, year month and day format में दिया है, ईयर मंथ डे, ठीक है। तो ध्यान रखना है कि आपको किस फॉर्मेट में देना है, year month and day format में आपको डेट को देना है, अगर आप डेट वैल्यू इसके अंदर स्पेसिफाई कर रहे हो। फाइन, ये आपने सेकेंड रो इंसर्ट कर दी। ओके, अब मैं एक रो और, अच्छा अब मुझे क्या करना है, मैं आपको एक मेथड और बताती हूँ। ये तो आपने सिंपल कर दिया, इंसर्ट इनटू टेबल नेम क्या है, student, insert into student values. Fine. अगर मान लो आप, आपको अपने कॉलम्स भी क्या करने हैं, इसके अपनी कमांड में शो करने हैं, तो आप कैसे कर सकते हो, इंसर्ट इनटू, ठीक है, स्टूडेंट, स्टूडेंट क्या है, टेबल का नेम स्टूडेंट। ओके, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, वैल्यूज ना देखिए, पहले कॉलम नेम्स दोगे। रोल नंबर फर्स्ट हमारा कॉलम है रोल नंबर, सेकंड है हमारा एस नेम, फाइन, थर्ड है आपका डीओबी, okay and marks, okay, insert into student, okay, student में आपने कॉलम्स नेम दिए हैं। अब आप दोगे वैल्यूज, वैल्यूज, अब आप थर्ड रिकॉर्ड दे दो यहाँ पे थ्री, हम नेम दे देते हैं नेहा, फाइन, और आप डेट ऑफ बर्थ दे दो, ठीक है, ईयर, देन मंथ, देन आपका आ गया डे, ओके एंड मार्क्स, फाइन। देखो अब हमने क्या किया, टेबल, स्टूडेंट टेबल क्रिएट की थी और उसमें हमने क्या किया है, अ, थ्री रिकॉर्ड्स हमने इंसर्ट कर दिए। अगर आप टेबल को देखना चाहते हो, ठीक है, उसके सारे के सारे कंप्लीट टेबल के रिकॉर्ड्स देखना चाहते हो, तो आप कौन सी कमांड दोगे, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम, अब यहाँ पे आप दोगे टेबल का नाम, तो टेबल का नाम क्या है, student. Select star from student से क्या होगा, आपकी कंप्लीट टेबल शो हो जाएगी। ओके, यहाँ पे देखो अभी आ गया, आपने ये टेबल बनाई है, आपने रोहन को दो बार रिपीट किया था, ये मैंने किसी पर्पज से रिपीट करवाया नेम, वो मैं आपको बताऊँगी अभी, ठीक है। तो आपने देखो यहाँ पे स्टूडेंट टेबल क्रिएट कर ली, राइट। अब आपने क्या किया, कंप्लीट टेबल को सिलेक्ट किया है, फाइन। अगर आप चाहते हो कि कुछ पर्टिकुलर, अ, कॉलम्स ही आपको टेबल के आप देखना चाहते हो, तो आप उसके लिए कैसे कमांड दे सकते हो, देखो उसके लिए आप कमांड दोगे select, okay, roll number and S name. मैं सिर्फ दो कॉलम्स ही देखना चाहती हूँ टेबल के, पूरी टेबल नहीं देखना चाहती। अगर आपको, अ, कुछ पर्टिकुलर कॉलम्स ही देखने हैं टेबल के, तो आप क्या कर सकते हो, सिलेक्ट उन कॉलम्स के आप नेम दोगे। यहाँ पे मैंने दिया roll number, S name from student, okay, and semicolon, press enter. तो अब देखो मैंने सिर्फ दो कॉलम, अ, के नेम्स दिए, select roll number comma S name from student, तो यहाँ पे मेरे दो कॉलम्स आ गए, फाइन। अब next command is distinct command. Distinct command का क्या यूज होता है, it is use to eliminate redundant data from the table. इसका यूज होता है टेबल से डुप्लीकेट डेटा को रिमूव करने के लिए। जैसे मैंने यहाँ पे रोहन किस लिए दिया था दो बार, क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहती थी अगर कोई डेटा रिपीट हो रहा है तो हम उसे डिस्टिंक्ट कमांड की हेल्प से क्या कर सकते हैं, उसको डिलीट कर सकते हैं, उसको रिमूव कर सकते हैं, फाइन। अब देखो मैं देती हूँ नेक्स्ट कमांड, डिस्टिंक्ट कीवर्ड का आपको यूज बताती हूँ। सिलेक्ट डिस्टिंक्ट S name, मैंने क्या किया, select distinct S name from student. अब मैं एक ही कॉलम को शो करवा रही हूँ, एस नेम को, स्टूडेंट नेम को, लेकिन मैंने कौन सा कीवर्ड यूज किया है पहले, डिस्टिंक्ट। डिस्टिंक्ट मतलब ये इसमें से इस कॉलम के अंदर जो भी डुप्लीकेट वैल्यूज होंगी उसको क्या कर देगा, रिमूव कर देगा। फाइन, सेमी कॉलन। आप इसको प्रेस करो, देखो एस नेम में क्या है, सिर्फ वन टाइम रोहन आया एंड नेहा आया है, टू टाइम्स रोहन नहीं आया, क्योंकि डिस्टिंक्ट क्या करता है, डुप्लीकेट वैल्यूज को डिलीट कर देता है। ओके, नाउ अगर आपको ये जो आपने टेबल बनाई है स्टूडेंट, इसमें से रोज को डिलीट करना है, ठीक है, रिकॉर्ड्स को डिलीट करना है, तो आप कौन सी कमांड का यूज करोगे, आप डिलीट कमांड का यूज करोगे। ओके, तो मैं आपको डिलीट कमांड का यूज करके बताती हूँ। Delete from student, okay, delete from student. अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, वेयर क्लॉज का यूज करेंगे, कंडीशन लगाएँगे, वेयर एस नेम, मैं कंडीशन लगा रही हूँ, ठीक है, किसकी हेल्प से, वेयर क्लॉज की हेल्प से, ठीक है। Delete from student where S name क्या है, रोहन। मैं क्या कह रही हूँ, वो रिकॉर्ड डिलीट हो जाए स्टूडेंट टेबल से जहाँ पे एस नेम क्या है, रोहन है। और हमेशा याद याद रखना है कि हर कमांड के पीछे इन द एंड क्या लगाना है आपको, सेमी कॉलन। फाइन, देखो हो गया। अब, अब हमको देखेंगे टेबल के अंदर कि वो जहाँ पे रोहन है वो रिकॉर्ड डिलीट हुए हैं या नहीं, तो आप उसके लिए क्या करोगे, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट। अब देखो आपके पास सिर्फ एक रिकॉर्ड रह गया है नेहा का। ओके, ठीक है। Now if I want to delete all the records of the table in one go, what is the command? अगर मैं टेबल के सारे रिकॉर्ड्स एक साथ डिलीट करना चाहती हूँ तो आप क्या कमांड यूज करोगे? पहले तो मैंने कंडीशन दी, अगर आप चाहते हो जितने भी रिकॉर्ड्स है एक साथ डिलीट हो जाएँ तो आप सिंपल कौन सी कमांड दोगे, डिलीट, ठीक है, from student, delete from student, right. Delete from student क्या है, टेबल का नेम। ओके, अब देखो मैंने इसको एग्जीक्यूट कर दिया। अगर मैं अब शो करती हूँ सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, अगर मैं ये वाली कमांड देती हूँ सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, तो क्या आएगा, एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट आ गया क्योंकि इसके सारे के सारे जो रिकॉर्ड्स थे वो क्या हो गए, डिलीट हो गए। ओके ओके, अब देखो, अब अगर मैं इसको देखती हूँ कि अगर इसके रिकॉर्ड्स तो डिलीट हो गए हैं, क्या ये टेबल अभी भी एग्जिस्ट करती है, तो क्या होगा, ये टेबल एग्जिस्ट करती है क्योंकि इसके रिकॉर्ड डिलीट हुए, इसका स्ट्रक्चर डिलीट नहीं हुआ, राइट। अब मैं शो टेबल करती हूँ, शो टेबल्स, क्योंकि हमारा डेटाबेस ओपन है डीबी, हमने उसमें एक टेबल क्रिएट की थी। शो टेबल्स करती हूँ तो देखो हमारी स्टूडेंट टेबल आ रही है। ऑल्दो ये क्या है, ये एम्प्टी है, लेकिन इसका स्ट्रक्चर अभी भी क्या है, एग्जिस्ट करता है। ये खाली है लेकिन ये अभी इसका स्ट्रक्चर है। तो मैं ये चाहती हूँ इसका स्ट्रक्चर भी डिलीट हो जाए, तो उसके लिए आप क्या करोगे, कंप्लीट टेबल डिलीट करने के लिए आप करोगे ड्रॉप टेबल कमांड का यूज, ठीक है। ड्रॉप का D R O P drop table, table का नेम स्टूडेंट, फाइन। अब देखो डिलीट हो गई। अब मैं अगर अगेन करती हूँ शो टेबल्स, शो टेबल्स मैंने किया शो टेबल्स, अब देखो अब क्या आएगा, एम्प्टी सेट, क्योंकि अब कोई भी इस डेटाबेस के अंदर अब कोई भी टेबल नहीं है, क्योंकि मैंने ड्रॉप टेबल कमांड से क्या किया, इस टेबल को ड्रॉप कर दिया है। Okay, now we have different operators. हमारे पास क्या होते हैं, अलग अलग ऑपरेटर्स होते हैं, ओके, जिनकी हेल्प से हम डेटा टेबल से एक्सेस कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटर्स का यूज करेंगे अब, like between operator, in operator, like operator, is null operator, जिसकी हेल्प से हम टेबल से डेटा को क्या करेंगे, एक्सेस करेंगे, राइट। तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ, एक ऑलरेडी क्रिएटेड टेबल का यूज करती हूँ यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे दूसरा डेटाबेस ओपन कर लेती हूँ, यूज, यहाँ पे हम करेंगे यूज एम्प्लॉय, ओके, मैंने डेटाबेस चेंज कर दिया है। इसके अंदर हम देख लेते हैं टेबल्स कितनी है, शो टेबल्स, ठीक है, आपकी है E M P and E M P L, right. तो मैं यहाँ पे E M P L table को ओपन कर लेती हूँ, select star from E M P L, fine. तो ये आपकी E M P L table मैंने बना के रखी है। अब इस पे हम क्या करेंगे, डेटा, इसके डेटा को हम एक्सेस करेंगे बाय यूजिंग द ऑपरेटर्स, ठीक है। ओके, अब मैं क्या चाहती हूँ, if I want to display the records of, of employ whose salary falls between 10,000 to 30,000, अगर मैं चाहती हूँ मैं एम्प्लॉयज का रिकॉर्ड क्या करूँ, डिस्प्ले कराऊं जहां पे उनकी सैलरी कहाँ से कहाँ तक हो, 10,000 से लेकर 30,000 तक हो। ओके, तो यहाँ पे मैं किस चीज का यूज करूंगी, मैं बिटवीन ऑपरेटर का यूज करूंगी, फाइन। ये मेरे पास टेबल है E M P L, okay, और मैं क्या, क्या करना चाहती हूँ, इसके अंदर रिकॉर्ड शो करना चाहती हूँ, और कौन सा रिकॉर्ड, जहां पे एम्प्लॉयज की सैलरी कहाँ से कहाँ तक हो, 10,000 टू 30,000 हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप कमांड लिखोगे select, okay, star from E M P L, E M P L, okay, हम कहाँ से डेटा ले रहे हैं, ई एम पी एल। अब यहाँ पे आप वेयर क्लॉज का यूज करके कंडीशन लगाओगे, where okay salary, salary between, अब यहाँ पे बिटवीन ऑपरेटर का हम यूज कर रहे हैं, ठीक है, बिटवीन 10,000 एंड 30,000। अब आपको ये ध्यान रखना है कि मैंने जो 10,000 एंड 30,000 लोअर लिमिट और you can say lower value और जो अपर वैल्यू दी है ये भी रिजल्टेंट टेबल के अंदर आएगी। मतलब अगर किसी की सैलरी 10,000 है तो उसका रिकॉर्ड भी इसमें इंक्लूड होगा, अगर किसी की सैलरी 30,000 है उसका रिकॉर्ड भी इसके अंदर इंक्लूड होगा, और 10,000 से लेकर 30,000 के बीच में भी, अ, जिसकी सैलरी है उसका रिकॉर्ड भी ये डिस्प्ले करेगा, ठीक है। Select star from E M P L where salary between 10,000 and 30,000 semicolon. देखो आपका आ गया यहाँ पे रिकॉर्ड्स, यहाँ पे 10,000 से लेकर 30,000, देखो 10,000 भी इंक्लूडेड है, 30,000 भी इंक्लूडेड है, उसके इन बिटवीन जितने भी, अ, अ, वैल्यूज हैं वो भी इंक्लूडेड है। फाइन, तो यहाँ पे हमने क्या किया है, बिटवीन ऑपरेटर का यूज करके, अ, आपका डेटा को एक्सेस किया है। ओके, अब हमारा नेक्स्ट ऑपरेटर क्या है, इन ऑपरेटर, ठीक है। इन ऑपरेटर क्या करता है, in operator selects value that matches any value in a given list of values. मतलब इसका क्या मीनिंग है, इन ऑपरेटर जैसे मैंने क्या किया, अ, आपने, चलो मैं करके दिखाती हूँ इसको प्रैक्टिकली। इन ऑपरेटर से क्या करते हो आप, जो भी कंडीशन स्पेसिफाई करते हो, ठीक है, वो अगर उससे मैच करती है टेबल के अंदर तो वो पर्टिकुलर डेटा डिस्प्ले करता है। तो इसको मैं करके दिखाती हूँ कैसे इन ऑपरेटर का आप यूज करोगे। Select star from E M P L, ठीक है, वेयर, अब यहाँ पे हम कंडीशन लगा रहे हैं वेयर D E P T department को लेते हैं, डिपार्टमेंट इन। अब देखो मैं क्या कंडीशन दे रही हूँ कि कौन कौन से रिकॉर्ड्स हैं जहां पे डिपार्टमेंट कौन कौन सा हो। यहाँ पे मैंने, अ, डिपार्टमेंट ले लिया सेल्समैन, सेल्समैन का डिपार्टमेंट ले लिया, फाइन, और मैंने ले लिया मैनेजर। ओके, मैंने दो डिपार्टमेंट ले लिए। तो मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, इन ऑपरेटर की हेल्प से ये स्पेसिफाई कर रही हूँ कि वो डिपार्ट, वो रिकॉर्ड डिस्प्ले हो जाए ई एम पी एल टेबल के जहां पे डिपार्टमेंट या तो सेल्समैन हो या फिर मैनेजर हो, या आप और भी दे सकते हो, इसके अंदर लिस्ट दे सकते हो, ठीक है। जैसे, अम, अगर मान लो फ्रूट की टेबल है तो आप दे सकते हो where fruit in mango apple grapes, तो मैंगो जहां पे भी फ्रूट मैंगो है उसका रिकॉर्ड आ जाएगा, एप्पल का रिकॉर्ड आ जाएगा, ग्रेप्स का रिकॉर्ड आ जाएगा। इन द सेम वे यहाँ पे मैंने क्या दे दिया कि वो रिकॉर्ड डिस्प्ले हो जाए जहां पे डिपार्टमेंट क्या है, सेल्समैन है या और मैनेजर है, ठीक है, सेल्समैन है और मैनेजर है, सेमीकॉलन।
अब देखो जहां जहां पे सेल्समैन और मैनेजर डिपार्टमेंट मिला वहां पे क्या हुआ, उसका रिकॉर्ड्स यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो ये हमारा इन ऑपरेटर का यूज है। ओके, अब हम इसका अपोजिट करेंगे, not in, not in operator, ठीक है। अब देखो select star from EMPL, fine. अब मैं यहाँ पे सिंपल क्या करूंगी, इनको नॉट इन कर दूंगी, not in operator, N O T not in. तो ये क्या कर देगा, इसका रिवर्स कर देगा। Select star from EMPL where department not in salesman and manager, मतलब वो रिकॉर्ड डिस्प्ले हो जाए जहां पे डिपार्टमेंट सेल्समैन और मैनेजर ना हो, ठीक है। कौन से रिकॉर्ड डिस्प्ले करे, जहां पे डिपार्टमेंट सेल्समैन का ना हो और मैनेजर का ना हो। तो ये किस किस को, ये इंक्लूड नहीं करेगा, किसको नहीं लेगा, सेल्समैन को नहीं लेगा और मैनेजर को ये नहीं लेगा, फाइन। अब इसको मैं करती हूँ एंटर। अब देखो डिपार्टमेंट में देखो क्लर्क है, एनालिस्ट है, प्रेसिडेंट है, लेकिन क्या है, सेल्समैन और मैनेजर इंक्लूड नहीं है, क्योंकि हमने यहाँ पे कौन से ऑपरेटर का यूज किया था, नॉट इन ऑपरेटर का यूज किया था। ओके, अब SQL also includes a string matching operator. SQL में क्या होता है, स्ट्रिंग मैचिंग ऑपरेटर का भी यूज किया जाता है, ठीक है, like for comparison on character strings using patterns, ठीक है। अभी कौन कौन से होते हैं मैं भी बताती हूँ। जैसे हम आ, कौन से ऑपरेटर का यूज करते हैं, परसेंट ऑपरेटर का यूज करते हैं, ओके, तो परसेंट और अंडरस्कोर ऑपरेटर का यूज करते हैं, फाइन। तो यहाँ पे हम स्ट्रिंग मैचिंग ऑपरेटर का यूज करेंगे। तो हम लेते हैं select star from EMPL, fine, where, where ename like, okay, like S लिया मैंने, S लिया एंड क्या ले लिया, परसेंट, फाइन। अब देखो इसका क्या मीनिंग है, S लिया है उसके बाद परसेंट ले लिया है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो नेम है वो स्टार्ट किससे करेगा, S से करेगा, और उसके बाद परसेंट का क्या मीनिंग है, it could be any substring after S, मतलब एस के बाद कोई भी सबस्ट्रिंग हो सकती है। नेम जो भी नेम हो वो स्टार्ट कंडीशन क्या है, वो स्टार्ट करेगा एस से, और उसके बाद कोई भी सबस्ट्रिंग हो सकती है, सोहन, सिमरन, राइट, आप कोई भी नेम हो सकता है, लेकिन वो स्टार्ट किससे करेगा, एस से, फाइन। और परसेंटेज का क्या यूज होता है, इसके बाद आप इसके अंदर कोई भी सबस्ट्रिंग यूज कर सकते हो, फाइन। अब देखो मैं एंटर प्रेस करती हूँ तो देखो आपका आ गया E name Smith, Scott, Sneha, right. Starting किससे है, एस से है, उसके बाद आप कोई भी सबस्ट्रिंग यहाँ पे, मतलब कोई भी आ, उसके बाद करेक्टर्स आ सकते हैं।
ओके, अब अगर if I want to display the records of employees whose names have five letters, अगर मैं उन लोगों एम्प्लॉयज का रिकॉर्ड डिस्प्ले कराना चाहती हूँ जिनके नेम कितने लेटर्स कंटेन करते हैं, फाइव लेटर्स, ठीक है, तो मैं कौन सी कमांड यूज करूंगी? यहाँ पे मिस्टेक क्या की है हमने, स्ट्रिंग वैल्यू को कोट्स के अंदर नहीं दिया, राइट। फिर से कमांड लिखते हैं select star from E M P L, okay, where, where E name like quotes में देना है। अब हम क्या देंगे, अंडरस्कोर देंगे, फोर अंडरस्कोर देंगे यहाँ पे, वन टू थ्री फोर, और हमारा एंडिंग करेक्टर क्या है, एन। ओके, सेमी, आपका कोट्स क्लोज कर दिया एंड क्या आपको लगाना है, सेमी कॉलन, राइट। तो क्या है, स्टार्टिंग के फोर करेक्टर्स कुछ भी हो सकते हैं, और लेकिन एंड का क्या होना चाहिए, करेक्टर एन होना चाहिए। ओके, और यहाँ पे क्या है, टोटल जो लेटर्स होने चाहिए, टोटल जो करेक्टर्स होने चाहिए नेम के अंदर, वो कितने होने चाहिए, टोटल फाइव होने चाहिए। अब क्या करना है, प्रेस एंटर, फाइन। तो आपका आ गया, यहाँ पे अर्जुन आ गया है क्योंकि एन आया है इसके एंड में, फाइन। और टोटल कितने करेक्टर्स है, one two three four five, okay, ये आपका आ गया, फाइन। ओके, तो यहाँ पे हमने क्या किया है, अ, आपने किसका यूज किया है, स्ट्रिंग मैचिंग ऑपरेटर्स का आपने यहाँ पे यूज किया है, फाइन। अगर हमें, ठीक है, now if, uh, we have another, uh, यहाँ पे एक और ऑपरेटर का यूज करते हैं हम, इज नल का। इज नल का क्या यूज है, uh, if we want to get record where any value is null, ठीक है, अगर हम ऐसा रिकॉर्ड, uh, लेना चाहते हैं जहां पे क्या वैल्यू हो, नल हो, तो आप उसके लिए क्या यूज करोगे, उसके लिए इज नल का यूज करोगे, ठीक है, इज नल ऑपरेटर का आप यूज कर सकते हो जहां पे आपका रिकॉर्ड क्या हो, नल हो, फाइन। तो पहले मैं देख लेती हूँ मेरे टेबल के अंदर कोई भी रिकॉर्ड नल है कि नहीं है। Select star from E M P L, इसके अंदर न-, नल नहीं है, तो हम क्या करते हैं, पहले एक नल रिकॉर्ड डाल लेते हैं इसके अंदर, फिर, फिर इस नल ऑपरेटर का यूज मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। Insert into okay E M P L, E M P L values, values, तो फर्स्ट वैल्यू आपकी एम्प्लॉय नंबर है, तो एट सेवन सिक्स सिक्स कुछ भी ले लेते हैं हम यहाँ पे। डिपार्टमेंट नंबर आप ले लो थर्टी, फाइन। नेम हमने ले लिया, नेम आप ले लो सीता, ओके। एंड डिपार्टमेंट आप लोगे, डिपार्टमेंट हम ले लेते हैं, क्लर्क ले लेते हैं, चलो क्लर्क, देखो स्ट्रिंग वैल्यू है, इसको आप कोट्स में जोड़ दोगे, क्लर्क, ओके। एंड सैलरी आप ले लो इलेवन थाउजेंड। ओहो, हमें सैलरी यहाँ पे लेनी है नल, क्योंकि हमें नल वैल्यू चाहिए तभी तो हम को रिकॉर्ड इंसर्ट करें, इसकी हमने सैलरी ले ली नल, ठीक है।
फाइन, ओके। अब मैं सिलेक्ट स्टार करती हूँ, select star from EMPL। तो देखो यहाँ पे हमारे पास एक नल आ गई है। अब हम किस कौन से ऑपरेटर का यूज करेंगे, अब हम इस नल ऑपरेटर का यूज करेंगे, ठीक है। देखो अब आप कैसे करोगे, select star from EMPL, okay. अब आप यहाँ पे कंडीशन लगाओगे वेयर सैलरी, सैलरी को आप ये नहीं कर सकते where salary equal equals to null, no, ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। इक्वल्स का यूज नहीं करना है यहाँ पे, आपको करना है इज का, is null. Select star from EMPL where salary is null, वो रिकॉर्ड डिस्प्ले हो जाए जहां पे सैलरी क्या है, नल है, ओके। प्रेस एंटर। अब देखो किसकी, सीता की आपके पास आ गई, फाइन, ओके। अब आप क्या करोगे, नॉट नल का यूज करोगे, नॉट नल, नॉट नल से क्या होगा, वो रिकॉर्ड्स आपके पास आ जाएंगे जहां पे डेट, जहां पे नल वैल्यू नहीं है। तो मैं इसको ही ले लेती हूँ, select star from EMPL where salary is null है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, where salary is not, not null, ठीक है, जहां पे सैलरी क्या है, न, नल नहीं है, फाइन, प्रेस एंटर। अब देखो नल वाला रिकॉर्ड नहीं आया है और बाकी के रिकॉर्ड्स आपके पास शो हो गए हैं। तो यहाँ पे हमने दो ऑपरेटर्स का यूज देखा, इसका, इज नल का एंड नॉट नल का, ठीक है, ओके, इज नॉट नल का, फाइन। अब हम किसका यूज करेंगे, अब हम यूज करेंगे अपडेट कमांड का, ठीक है। अपडेट कमांड का क्या यूज होता है, अपडेट कमांड क्या होता है, sometimes we need to change some data और फ्रॉम द टेबल, ठीक है। हम क्या चाहते हैं कि टेबल का कुछ डेटा चेंज करना चाहते हैं, ओके। तो इसको हम किसकी हेल्प से कर सकते हैं, इसको हम कर सकते हैं अपडेट कमांड की हेल्प से, ओके। अब देखते हैं, देखो अपडेट कमांड में हम क्या करते हैं, वेयर क्लॉज का यूज करते हैं और सेट कीवर्ड का यूज करते हैं। कैसे, update command specifies the rows to be changed using the where clause and the new data is entered using the set clause. जो रो हमें चेंज करनी है, राइट, उस, उसको हम कैसे दिखाते, दिखाते हैं, स्पेसिफाई करते हैं वेयर क्लॉज की हेल्प से, और जो न्यू डेटा एंटर करना है उसको हम किसकी हेल्प से एंटर कराते हैं, सेट कीवर्ड की से कराते हैं, ठीक है। अब इसको मैं आपको करके दिखाती हूँ। जैसे मैंने किया अपडेट, ओके, EMPL, इस टेबल के अंदर हम अपडेट कराते हैं डेटा को, ठीक है। अपडेट कमांड का क्या यूज होता है, डेटा को अपडेट करने के लिए, डेटा का कुछ मॉडिफिकेशन करने के लिए, डेटा में चेंज करने के लिए, अपडेट EMPL, राइट। अब मैंने किया set, set salary equals to Salary plus salary plus one thousand कर देते हैं, वन थाउजेंड, ठीक है, सैलरी प्लस वन थाउजेंड। मैंने क्या कर दिया, सैलरी वन थाउजेंड इंक्रीज हो जाए कहाँ पर, वेयर डीईपीटी डिपार्टमेंट क्या है, जहां पे डिपार्टमेंट आपका क्या है, क्लर्क, जहां पे आपका डिपार्टमेंट क्लर्क है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पहले हम देख लेते हैं, क्लर्क में देखो टेन थाउजेंड है first salary, okay, and clerk यहाँ पे नीचे है, वहां पे ट्वेल्व थाउजेंड है और एक हमारी नल थी, ठीक है। तो अब यहाँ पे नल पे तो थाउजेंड ही आ जाएगी, ओके। तो क्या करना है, अपडेट ई एम पी एल अब, हम चेंज करा रहे हैं, अपडेट करा रहे हैं, सैलरी कितनी कर रहे हैं, वन थाउजेंड इंक्रीज कर रहे हैं, salary equals to salary plus one thousand where department is, is equals to null semicolon. ये हमारी अपडेट हो चुकी है। अब हम इसको कैसे देखेंगे, select star from E M P L, select star from E M P L, fine. अब देखो ओके, क्योंकि यहाँ पे नल था तो ये नल, अ, एज it is है, बाकी देखो सैलरी क्या हुई है, इंक्रीज हुई है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये जो टेन थाउजेंड थी वो इलेवन हो गई है, जो ट्वेल्व थाउजेंड थी वो थर्टीन, थर्टीन थाउजेंड हो गई है, फाइन। जहां पे आपका डिपार्टमेंट क्या था, क्लर्क था, ओके, यहाँ पे वहां पे सैलरी इंक्रीज हो गई है, फाइन, ओके। अब हम क्या करते हैं, जहां पे हमारी नल वैल्यू है वहां पे भी हम कुछ अपडेट करा देते हैं, नल नहीं रहने देते हैं। क्या करते हैं, update, update E M P L, E M P L, okay, again set salary equals to salary, set salary only कर देते हैं, इसमें एडिशन की तो जरूरत नहीं है। Set salary equal to ten thousand, okay, where, where हमारा क्या है, salary ten thousand, where salary is null, ठीक है। जहां पे सैलरी नल है वहां पे सैलरी कितनी हो जाए, वहां पे सैलरी हो जाए टेन थाउजेंड, ठीक है। Set salary equal to ten thousand where salary is null, right. अब देखो, अब सिलेक्ट स्टार करते हैं, select star from, uh, E M P L. अब देखो टेन थाउजेंड आ गई, हमने अपडेट करा दी, नल नहीं है वैल्यू यहाँ पर, ठीक है, ओके। हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, अभी हमने क्या किया है, अ, अ, कंडीशंस लगा के अपडेशन किया है। हम क्या करते हैं, एक साथ मल्टीपल कॉलम्स को भी अपडेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे तो हमने सैलरी कॉलम को ही अपडेट किया, हम एक साथ मल्टीपल कॉलम्स को भी अपडेट कर सकते हैं। कैसे, जैसे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, अपडेट ई एम पी एल, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कर देती हूँ set, set department number, Department number equals to 80, मैंने डिपार्टमेंट नंबर कर दिया 80, ओके, कोमा कोमा, और सैलरी कर दी मैंने कितनी, सैलरी कर दी मैंने 90,000, ओके, 90,000। डिपार्टमेंट नंबर कर दिया 80 और सैलरी कर दी 90,000। जहां पे क्या है डिपार्टमेंट, क्या है डिपार्टमेंट है आपका मैनेजर, जहां पे आपका डिपार्टमेंट क्या है मैनेजर, सेमी कॉलन। ओके, तो यहाँ पे मैं एक साथ कितने कॉलम्स को अपडेट कर रही हूँ, डिपार्टमेंट नंबर को भी अपडेट कर रही हूँ और सैलरी को भी अपडेट कर रही हूँ। प्रेस एंटर। ओके, ये हमारा हो गया है। अब हम इसको देख लेंगे सिलेक्ट स्टार करके, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम EMPL। ठीक है, अब देखो 80 जहां जहां मैनेजर है डिपार्टमेंट नंबर 80 हो चुका है, उनकी सैलरी कितनी हो चुकी है, 90,000 हो चुकी है। ओके फाइन। आप क्या कर, अभी मैंने क्या किया था, नल वैल्यू को रिमूव किया था by using the update command. ठीक है, और आप, आप नल वैल्यू भी डाल सकते हो। ठीक है, अपडेट कमांड की हेल्प से आप नल वैल्यू को भी क्या कर सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो। ठीक है, कैसे, मैं ये दिखा देती हूँ। Update EMPL fine, set salary equals to null, हमें सैलरी नल कर देनी है, कहां पर, वेयर डिपार्टमेंट क्या है, क्लर्क। ठीक है, आप किसी भी वैल्यू को नल वैल्यू अपडेट कर सकते हो। ठीक है, तो हमने क्या किया, अपडेट EMPL, EMPL table का नेम है, set salary equal to null where department is, where department equals to clerk. हो गया। अब आप सिलेक्ट स्टार करोगे, select star from EMPL। Order by clause allows sorting of the query result by one or more columns. Order by clause की हेल्प से आप अपने टेबल के कॉलम्स को क्या कर सकते हो, सॉर्ट कर सकते हो, अपने रिकॉर्ड्स को सॉर्ट कर सकते हो, मतलब उनको अरेंज कर सकते हो असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में। ठीक है, बाय डिफॉल्ट किस में होता है, असेंडिंग ऑर्डर में होता है। ओके ओके, अब हम क्या करेंगे, लेकिन ये आपको ध्यान रखना है कि जो आपका रिजल्ट आता है, क्वेरी का रिजल्ट, सिर्फ वही उसके अंदर ही सॉर्टिंग होती है, जो ओरिजिनल टेबल होती है उसके अंदर डेटा एज इट इज रहता है। ठीक है, ओके, कैसे मैं आपको ये करके दिखाती हूँ। Select star from EMPL, okay, order by, order by, order by E name. तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, पूरी टेबल को अरेंज कर रहे हैं, अ, किस कॉलम के अकॉर्डिंग, ई नेम के अकॉर्डिंग। और ई नेम कैसे अरेंज होगा, असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज होगा, ए टू जी अरेंज होगा। ठीक है, देखो ऑर्डर बाय ई नेम कर दिया, अब आप देखो आपका जो नेम्स थे वो ऑर्डर में आ गए, पहले ए देन डी, तो जितना भी डेटा था उसके अकॉर्डिंग ही इसका अरेंज हो गया है। ओके, और by default order by clause किसमें अरेंज करता है, असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करता है। अगर नंबर्स हैं तो वन टू थ्री ऐसे अरेंज करेगा, स्मॉल टू बिग। ओके, और अगर आपका अल्फाबेट्स हैं तो ए टू जी तक अरेंज करेगा। ओके, अगर आप अपने रिकॉर्ड को डिसेंडिंग ऑर्डर में करना चाहते हो अरेंज, तो आप किस कीवर्ड का यूज करोगे, आप DESC कीवर्ड का यूज करोगे या डिसेंडिंग। ओके, तो मैं आपको करके दिखाती हूँ ये select star from EMPL order by, okay, order by ename, order by E name, और यहाँ पे हम डिसेंडिंग ऑर्डर में करना चाहते हैं तो हम डिसेंडिंग कीवर्ड यूज करेंगे या उसका short form D E S C, right, semicolon. अब देखो, ये देखो सबसे पहले वी आया देन एस, तो क्या हुआ ये यहाँ पे डिसेंडिंग ऑर्डर में आपका क्या हुआ, डेटा अरेंज हुआ है, राइट, डिसेंडिंग ऑर्डर में आपका डेटा अरेंज हो गया, फाइन। ओके, नाउ आप एक साथ मल्टीपल कॉलम्स के भी क्या कर सकते हो, मल्टीपल कॉलम्स को भी अरेंज कर सकते हो, फाइन। तो हम मल्टीपल कॉलम्स को कैसे अरेंज करेंगे, यहाँ पे देखेंगे, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम, ओके, तो यहाँ पे मल्टीपल कॉलम्स का यूज करने के लिए मैं दूसरी टेबल का यूज कर लेती हूँ, ईएमपी जो ऑलरेडी बनी हुई है, ईएमपी टेबल है मेरे पास, तो ये मेरे पास ईएमपी टेबल है ऑलरेडी, ठीक है। तो मैं इसको अरेंज करती हूँ by using the order by clause, ठीक है। ऑर्डर बाय क्लॉज का हम यूज करते हैं, select star from EMP, sorry EMP, select star from EMP, okay, order by, order by roll number, ठीक है, roll number column, roll number column, आप अगर इसको सिंपल दे देते हो, कोई भी कीवर्ड नहीं लगाते हो तो असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेगा, ठीक है, फाइन। लेकिन अगर आप चाहो तो एएससी कीवर्ड लगा सकते हो, बात सेम है, मतलब दोनों कंडीशन सेम है। मैंने फिर भी लगा दिया कि रोल नंबर को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करे और आईडी को, आईडी को डीईएससी डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करे, ठीक है, फाइन। तो यहाँ पे देखो रोल नंबर को किसमें करेगा, असेंडिंग ऑर्डर में। यहाँ पे मैंने लेकिन क्या दे रखा है, डिसेंडिंग में दे रखा है, तो इसको असेंडिंग में कर देगा और आईडी को डिसेंडिंग में कर देगा, ठीक है। आईडी को five four three two one करेगा और रोल नंबर को वन टू थ्री फोर कर देगा, ठीक है। अब मैंने इसको कर दिया प्रेस एंटर, अब देखो चेंज हो गया, रोल नंबर को असेंडिंग में बोला था तो रोल नंबर असेंडिंग में आ गया है और आईडी को डिसेंडिंग में तो आईडी डिसेंडिंग में आ गया। तो ऑर्डर बाय क्लॉज का क्या होता है यूज, इससे, इससे हम ऑर्डर, अ, टेबल में कॉलम्स के ऑर्डर को असेंडिंग या डिसेंडिंग में क्या कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। फाइन, नाउ अब हम यूज करेंगे group by क्लॉज का। ओके, group by क्लॉज का क्या यूज होता है, it divides the table into logical groups. वो टेबल को एक छोट लॉजिकल ग्रुप्स में डिवाइड कर देता है। जैसे हमने यहाँ पे ऊपर, अ, अ, टेबल देखी थी आपने, ऊपर ये आपकी टेबल थी, मैनेजर्स थे, ओके, एंड एनालिस्ट थे। तो क्या हो गया, मैनेजर मैनेजर एक ग्रुप में आ जाएँगे, क्लर्क एक ग्रुप में आ जाएँगे, सेल्समैन, अ, अलग ग्रुप में आ जाएँगे। तो ये क्या करता है, टेबल को, अ, अ, सिमिलर ग्रुप्स में क्या करता है, अरेंज कर देता है। फाइन, सिमिलर ग्रुप में क्या करता है, अरेंज कर देता है। फाइन, और इसको टेबल को ग्रुप में डिवाइड करने के बाद क्या होता है, हम, अ, ग्रुप्स के ऊपर एग्रीगेट फंक्शंस को परफॉर्म कर सकते हैं। फाइन, एग्रीगेट फंक्शंस क्या आपके होते हैं, sum function, average function, min function, max function, ये सारे फंक्शन आपके एग्रीगेट फंक्शंस होते हैं। तो यहाँ पे हम group by क्लॉज का यूज करेंगे। पहले हम टेबल ले लेते हैं, सिलेक्ट अपनी पुरानी वाली table, select star from, from E M P L, ये हमारे पास ई एम पी एल टेबल है। Okay, select star from E M P L. Okay, अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, group by क्लॉज का यूज करेंगे। ठीक है, group by क्लॉज क्या करता है, अ, टेबल को लॉजिकल ग्रुप्स में डिवाइड कर देता है। सिमिलर ग्रुप्स, जैसे सेल्समैन का एक ग्रुप बन जाएगा, मैनेजर का एक ग्रुप बन जाएगा, एनालिस्ट का एक ग्रुप बन जाएगा, तो ग्रुप वाइज इसको डिवाइड कर देगा। फिर हम ग्रुप्स के ऊपर क्या करेंगे, एग्रीगेट फंक्शंस को परफॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं करके दिखाती हूँ आपको। सिलेक्ट डिपार्टमेंट, फाइन, डिपार्टमेंट आ गया। देन हमने क्या किया, सम, सम लिया किसका, सैलरी का, सैलरी का सम किया हमने सैलरी का। Okay, from, from E M P L, ठीक है, ई एम पी एल क्या है, टेबल का नेम। ठीक है, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ग्रुप, group by डिपार्टमेंट। कैसे आप डिवाइड कर रहे हो टेबल को, कैसे ग्रुपिंग कर रहे हो, डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग आप ग्रुपिंग कर रहे हो। group by डिपार्टमेंट, तो ग्रुप वाइज क्या होगा, टेबल डिवाइड हो जाएगा और ग्रुप वाइज क्या हो जाएगा, सैलरी का सम हो जाएगा। मतलब जितने भी क्लर्क हैं उनकी सैलरी का सम आ जाएगा एक साथ, सेल्समैन की सैलरी का सम आ जाएगा एंड मैनेजर की सैलरी का सम आ जाएगा। देखो इसको हमने क्या किया, semicolon and then press enter. देखो क्लर्क डिपार्टमेंट की टोटल सैलरी आपके पास आ गई है, सेल्समैन डिपार्टमेंट की टोटल आ गई है, मैनेजर की आ गई है, एनालिस्ट की आ गई है एंड प्रेसिडेंट की आ गई है। आपके पास डिपार्टमेंट वाइज क्या आ गई है, टोटल सैलरी आ गई है। ओके, डिपार्टमेंट वाइज आपने क्या किया, टोटल सैलरी को यहाँ पे डिस्प्ले करा दिया। फाइन, ओके, नाउ अब हम क्या करेंगे, इसमें एक एग्जाम्पल और लेते हैं, ठीक है, और मैं आपको शो करती हूँ। जैसे हमने लिया सिलेक्ट डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट ले लिया, ठीक है। इसके ऊपर हम एग्रीगेट फंक्शंस का यूज करके दिखाते हैं, ठीक है। सम ऑफ सैलरी ले लेते हैं, sum of salary, salary fine, average salary, total average salary, okay, और मैक्स सैलरी, मैक्सिमम सैलरी, मतलब एक पर्टिकुलर ग्रुप की मैक्सिमम सैलरी क्या है। जैसे मैनेजर्स हैं, चार मैनेजर्स हैं, तो चार, चारों मैनेजर्स की जो मैक्स, जिस मैनेजर की मैक्सिमम सैलरी होगी वो इसके अंदर आ जाएगी, ठीक है। मैक्सिमम सैलरी, मिनिमम सैलरी, जिसकी सबसे कम सैलरी होगी वो आ जाएगी, right, from E M P L, fine. और किसके अकॉर्डिंग आप ग्रुप बना रहे हो, department wise, group by, group by department, ठीक है। अब देखो सिलेक्ट डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट कॉलम आएगा, और कौन सा कॉलम आएगा, सम का कॉलम आएगा जिसके अंदर डिपार्टमेंट वाइज सैलरी का सम होगा। एवरेज सैलरी का कॉलम आएगा, डिपार्टमेंट वाइज एवरेज सैलरी आएगी, डिपार्टमेंट वाइज मैक्सिमम सैलरी आएगी जिसकी मैक्स सैलरी होगी, मतलब, अ, जैसे तीन मैनेजर है, तीन में से जिसकी मैक्सिमम सैलरी होगी उसमें आ जाएगी, मिनिमम सैलरी जिसकी मिनिमम सैलरी आएगी उस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर वो आएगी, ठीक है, group by डिपार्टमेंट। और आपने क्या किया, सेमी कॉलन। अब देखो यहाँ पे आप आ गया है सम ऑफ सैलरी आ गई डिपार्टमेंट वाइज, एवरेज सैलरी आ गई department wise, maximum salary department wise आ गई है आपकी कि जिसकी सबसे ज्यादा सैलरी है, ओके, एंड मिनिमम सैलरी भी आपकी डिपार्टमेंट वाइज आ गई है, ओके, मिनिमम सैलरी भी आ गई है और मैक्सिमम सैलरी भी आपकी यहाँ पे डिस्प्ले हो गई है, फाइन। तो ये किसका आपने, अ, अभी आपने क्या किया, group by क्लॉज किया, फाइन। अब हम क्या किसका यूज करेंगे, having clause का यूज करेंगे। having clause का क्या यूज है, it is use to place conditions on group. हम, हमने ये बता दिया कि group by की हेल्प से, group by क्लॉज की हेल्प से हम ग्रुप बना सकते हैं। अब उस, उस पर्टिकुलर ग्रुप पर कंडी-, कंडीशन कैसे लगाएँगे, उस पर्टिकुलर ग्रुप पर कंडीशन लगाने के लिए आपके पास है having clause, ओके। क्योंकि वेयर क्लॉज क्या था, वेयर क्लॉज का क्या था, इंडिविजुअल रो पे कंडीशन लगाता था, लेकिन अगर हमें ग्रुप पर कंडीशन लगाना है, ठीक है, ग्रुप पर आपको कंडीशन को अप्लाई करना है, तो आप कौन से क्लॉज का यूज करोगे, having clause का यूज करोगे, ठीक है। वेयर का क्लॉज यहाँ नहीं कर सकते क्योंकि वेयर क्या करता है, एक पर्टिकुलर रो पे, एक पर्टिकुलर रिकॉर्ड पर क्या करता है, कंडीशन लगाता है, ओके। नाउ अब हम इसका यूज करके देखते हैं, ठीक है, एक प्रैक्टिकली करते हैं।
यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट ले लिया मैंने, एवरेज, एवरेज सैलरी ले लेते हैं, एवरेज सैलरी, ओके, सम ले लेते हैं, sum of salary, sum of salary from, from लिया हमने E M P L, okay, E M P L, और group by हमने कैसे ग्रुपिंग की है यहाँ पे, group by department, department wise group बनाए, और पूरे डिपार्टमेंट के ऊपर हम कंडीशन लगाएँगे हैविंग। अब कंडीशन क्या दे दी, हैविंग डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट मैनेजर, ठीक है। तो अब क्या किया है, सिलेक्ट डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट आ जाए, एवरेज सैलरी आ जाए, सम सैलरी आ जाए, किसमें से, एम्प्लॉय टेबल में से। ग्रुपिंग कैसे किया, डिपार्टमेंट वाइज किया है, लेकिन कौन सा डिपार्टमेंट हो, मैनेजर हो, तो यहाँ पे सिर्फ किसका डेटा आएगा, मैनेजर डिपार्टमेंट का डेटा आएगा, ठीक है, ओके, प्रेस एंटर। अब देखो मैनेजर का आया है एवरेज सैलरी और सम ऑफ सैलरी, तो कौन से, अ, डिपार्टमेंट का है, सिर्फ मैनेजर डिपार्टमेंट का है, ओके। अब यहाँ पे क्या है, हैविंग के साथ हम एग्रीगेट फंक्शंस को यूज कर सकते हैं, बट जब आप वेयर क्लॉज का यूज करते हो उसके साथ आप एग्रीगेट फंक्शन का यूज नहीं कर सकते, ठीक है। तो ग्रुप के लिए आप किसका यूज करते हो, having clause का यूज करते हो, फाइन। अब नेक्स्ट हमारी कमांड क्या है, नेक्स्ट कमांड है हमारी ऑल्टर कमांड, ओके। तो ऑल्टर कमांड का क्या यूज है, इसकी हेल्प से हम टेबल के स्ट्रक्चर को ऑल्टर कर सकते हैं, मतलब उसको चेंज कर सकते हैं, जो भी मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं हम वो कर सकते हैं। Like adding new column in the existing table, आप, अ, न्यू कॉलम ऐड कर सकते हो, dropping column from the table को, को, टेबल का कॉलम डिलीट कर सकते हो, ठीक है। मॉडिफाइंग कॉलम डेफिनेशन, कॉलम, अ, की डेफिनेशन चेंज कर सकते हो, मतलब उसकी करेक्टर टाइप या डेटा टाइप जो भी आप चेंज करना चाहते हो वो चेंज कर सकते हो, okay. Changing name of the column, आप कॉलम का नेम चेंज कर सकते हो, ओके। एडिंग और dropping constraint after the table creation, आप टेबल बनाने के बाद उसके अंदर कंस्ट्रेंट को लगा भी सकते हो और कंस्ट्रेंट हटा भी सकते हो, ठीक है। constraints क्या होते हैं, कुछ, अ, आप, अ, रूल्स टेबल के अंदर आप यूज करते हो, ठीक है, उसको बोलते हैं हम constraint, right. We can make change in the structure of the table, कोई भी आपको टेबल के स्ट्रक्चर में चेंज करना है तो आप किसकी हेल्प से कर सकते हो, वो आप कर सकते हो ऑल्टर टेबल कमांड की हेल्प से, फाइन, ओके। तो हम ऑल्टर टेबल कमांड यहाँ पे यूज करते हैं। इसके लिए क्या करते हैं, एक टेबल पहले क्रिएट करते हैं। देखो यहाँ पे आपने C R E A T E create table E M P L one ले लेते हैं क्योंकि ई एम पी एल हमारी बनी हुई है, राइट। इसके अंदर आप लोगे ई एम पी नंबर इंट ले लिया मैंने, E M P number int ले लिया, ठीक है। नेम ले लेते हैं, नेम वेरकेयर, वेरकेयर आप ले लो, अ, हम ई नेम ले लेते हैं, ई नेम एम्प्लॉय नेम लेते हैं, ई नेम वेरकेयर, वेरकेयर आपने ले लिया थर्टी, ठीक है, इसकी लिमिट ले ली आपने thirty, okay. Then department, department varchar हमने ले लिया फोर्टी, फाइन। देन सैलरी ले लेते हैं इसके अंदर, सैलरी आप ले लो इंटीजर, ठीक है, सर्कुलर ब्रैकेट एंड सेमीकोलन। ये आपकी टेबल क्रिएट हो गई, ओके। अगर आपको इसका स्ट्रक्चर देखना है तो आप डिस्क्राइब कमांड का यूज करोगे, E M P L one, ये आपका टेबल का स्ट्रक्चर आ गया, ओके। अब देखो ऑल्टर कमांड का हम यहाँ पे यूज करना चाहते हैं, ठीक है। If I want to add one more column in the table, अगर मैं क्या चाहती हूँ एक और कॉलम ऐड करना चाहती हूँ टेबल के अंदर, तो मैं किसका, कौन सी कमांड का यूज करूंगी, ऑल्टर कमांड का यूज करूंगी, ठीक है। तो मैं करती हूँ alter table E M P L one, okay, add, add करके मैं अपने, अपने कॉलम का नेम लूंगी, जैसे मैंने ले लिया designation, add designation varchar thirty, designation इसके अंदर दे सकते हैं आप वेरकेयर थर्टी, ओके, सेमीकोलन हो गया। अब देखो, अब मैं अगेन इसका स्ट्रक्चर देखती हूँ, D E S C describe E M P L, okay. तो अब देखो प्रेस करो, अब एक और कॉलम आपका क्या आ गया इसके अंदर ऐड हो गया होगा। ओ मैंने ई एम पी एल ले लिया, ई एम पी एल करना है, D E S C E M P L one, क्योंकि हमने कौन सी, अ, टेबल में मॉडिफिकेशन किया है, ई एम पी एल वन। तो देखो डेजिग्नेशन यहाँ पे आपको दिख रहा है, डेजिग्नेशन आपका आ गया है, ओके फाइन। तो ऐसे क्या किया आपने, एक और कॉलम टेबल में ऐड कर दिया by using the alter command, okay. अब आप क्या कर सकते हो, ऑल्टर कमांड की हेल्प से कॉलम को डिलीट भी कर सकते हो, उसको ड्रॉप भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं अब इसको ड्रॉप करके दिखाती हूँ, ऑल्टर table E M P L one, okay, drop, drop हमें क्या करना है, डेजिग्नेशन, डेजिग्नेशन कॉलम को हमें ड्रॉप करना है, सेमी कॉलन हो गया। अब देखो, अब मैं अगेन इसको, इसका स्ट्रक्चर दिखाती हूँ, D E S C E M P L one, designation चला गया। पहले देखो यहाँ पे डेजिग्नेशन था, अब यहाँ पे डेजिग्नेशन नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमने उसको क्या कर दिया, अ, उसको ड्रॉप कर दिया, ठीक है, डिलीट कर दिया। ओके, नाउ अगर आपको किसी कॉलम में कुछ मॉडिफिकेशन करना है, ठीक है, जैसे यहाँ पे, अ, आपका ई नेम क्या है, ई नेम आपका वेयर केयर थर्टी है, ठीक है, मैं इसकी, इसका डेटा टाइप की जो लिमिट है वो चेंज करना चाहती हूँ, तो मैं कैसे कर सकती हूँ, मैं ऑल्टर कमांड का यूज करके कर सकती हूँ, alter table E M P L one, okay, आप दोगे modify, modify E name, E name varchar, varchar पहले मेरा कितना है, थर्टी है, अब मैं मान लो फिफ्टी कर देती हूँ, वेयर केयर फिफ्टी, मैंने वेयर केयर कर दिया, उसकी लिमिट बढ़ा दी, फिफ्टी कर दी, ठीक है, हो गया। अब आप डी ई एस सी करके देख लो, E M P L one, देखो यहाँ पे ई नेम की जो लिमिट है वो क्या होगी, फिफ्टी हो गई है, ठीक है, फिफ्टी आ गई है, fine. Okay, now we can also change the name of the column by using the alter command. आप किसी भी कॉलम का नेम भी चेंज कर सकते हो ऑल्टर कमांड की हेल्प से। ओके, जैसे मैं करती हूँ alter, okay, alter table, alter table E M P L one, alter table E M P L one, okay, change, change C H A N G E change, change मैंने कर दिया ई नेम से, ई नेम है मेरा, ई नेम से मैंने रख दिया E M P name, E M P name रख दिया, ठीक है। और वेयर केयर आपका फिफ्टी है, यहाँ पे वेयर केयर फिफ्टी, ठीक है। मैंने जो ई, ई नेम क्या है मेरा ओल्ड नेम है, और ई एम पी नेम क्या है मेरा न्यू नेम है, फाइन। और आपने वेयर केयर क्या दे दिया फिफ्टी, ओके, सेमी कॉलन। अब देखो ये चेंज हो गया। अब मैं again D E S C describe E M P L one, अब देखो यहाँ पे ई एम पी नेम आ गया है, ई एम पी नेम हो चुका है इसको, ठीक है। आपने ई नेम को क्या कर दिया, ई एम पी नेम कर दिया है, ओके। अगर आप क्या चाहते हो, आप कॉलम्स जो आपके हैं उनका ऑर्डर चेंज करना चाहते हो, मतलब कोई कॉलम ऊपर आना चाहिए, कोई नीचे आना चाहिए, आप उसका ऑर्डर चेंज करना चाहते हो, तो आप कैसे कर सकते हो, उसके लिए आप हम ऑल्टर का करेंगे alter table E M P L one, okay, E M P L one, modify department, department को मॉडिफाई कर दिया हमने, वेरकेयर डिपार्टमेंट को मॉडिफाई कर दिया, वेरकेयर हमारा डिपार्टमेंट का वेरकेयर क्या है, फोर्टी है, वेरकेयर फोर्टी, ओके। फर्स्ट हम चाहते हैं कि जो डिपार्टमेंट कॉलम है वो सबसे पहले आ जाए, मॉडिफाई डिपार्टमेंट फर्स्ट। हमने क्या कर दिया, हम चाहते हैं कि डिपार्टमेंट जो कॉलम है सबसे ऊपर आ जाए, तो इसको सेमीकॉलन लगाया एंड कर दिया एग्जीक्यूट। अब D E S C describe E M P L one, देखो डिपार्टमेंट सबसे ऊपर आ गया है, फाइन, ओके। अब आप क्या चाहते हो, जो दूसरे कॉलम्स हैं ऊपर नीचे, उनको ऊपर या नीचे आप बीच में अरेंज करना चाहते हो, ठीक है। तो आप कैसे करोगे, जैसे मैंने यहाँ पे लिया alter table E M P L one, okay, और आपने दे दिया मॉडिफाई सैलरी, ठीक है। सैलरी कॉलम को मैंने क्या कर दिया, इंट, सैलरी इंट है, इंट आफ्टर सैलरी कॉलम किसके बाद आ जाए, सैलरी कॉलम आ जाए ईएमपी नंबर के बाद, ठीक है, आफ्टर ईएमपी नंबर, ठीक है। ईएमपी नंबर के बाद कौन सा कॉलम आ जाए, सैलरी कॉलम आ जाए, ठीक है। अब D E S C E M P L one, तो देखो सैलरी कॉलम किसके बाद आ गया, एम ईएमपी नंबर के बाद आपका कौन सा कॉलम आ गया, आपका सैलरी कॉलम आ गया, फाइन। तो आपने ऑर्डर को चेंज कर दिया, ओके। नाउ आप क्या कर सकते हो, कंस्ट्रेंट भी ऐड कर सकते हो या रिमूव कर सकते हो टेबल के ऑल्टर कमांड की हेल्प से, फाइन। तो अगर मुझे क्या करना है, कोई भी कंस्ट्रेंट लगाना है, टेबल मेरी क्रिएट हो चुकी है, ठीक है, टेबल क्रिएशन के बाद मुझे कोई कंस्ट्रेंट उसके अंदर लगाना है, यूज करना है, तो मैं ऑल्टर की हेल्प से कर सकती हूँ, alter table, okay, E M P L one, fine. और यहाँ पे मैं primary key constraint लगा रही हूँ, ऐड primary key, ओके, और मैंने कौन से कॉलम को primary key बना दिया, मैंने ई एम पी नंबर को primary key यहाँ पे बना दिया, फाइन, ओके, प्रेस एंटर, बन चुका है। अब हम देखेंगे D E S C describe E M P L one, अब आप यहाँ पे देखो जो आपका ये है डिपार्टमेंट, सॉरी ईएमपी नंबर, वहां पे पीआरआई आ रहा है, की में पीआरआई आ रहा है, ये क्या बन चुका है आपका primary key बन चुका है। फाइन, ये आपका primary key बन चुका है। अब मैं चाहती हूँ कोई भी constraint क्या करना, हटाना। ओके, उसके लिए भी आप क्या कर सकते हो, ऑल्टर का कमांड, ऑल्टर कमांड का यूज करोगे, alter, okay, table, alter table E M P L, E M P L one, okay, and drop, drop primary key. मैंने सिंपली इसको ड्रॉप primary key कर दिया। जो अभी मैंने ई एम पी नंबर को क्या बनाया था, primary key, कॉलम को primary key बनाया था, अब मैंने इसको क्या कर दिया, ड्रॉप कर दिया है। ठीक है, अब आप देखो D E S C describe E M P L one, तो इसके अंदर कोई भी primary key अब नहीं होगी। ठीक है, देखो कोई भी की नहीं है, की का कॉलम क्या है आपका, एम्प्टी है। तो क्या किया मैंने इसमें से primary key constraint को हटा दिया। Okay, data from multiple tables, fetching data in faster ways. तो sql join की हेल्प से आप मल्टीपल टेबल से डेटा को फेच कर सकते हो, उन्हें रिट्राइव कर सकते हो, right. An SQL join is a query that fetches data from two or more tables whose records are joined with one another based on a condition. तो sql join क्या है, क्वेरी है, कमांड है और you can say statement है जो आपकी हेल्प करती है डेटा को फेच करने में, रिट्राइव करने में फ्रॉम टू और मोर टेबल, दो या दो से ज्यादा टेबल से, right. Whose records are joined with one another, तो और वो क्या करती है, जो टेबल्स होती है उनके रिकॉर्ड्स को ज्वाइन करके आपको रिजल्टेंट टेबल प्रोवाइड करती है, आपको आउटपुट टेबल प्रोवाइड करती है, राइट। ओके, तो यहाँ पे sql join क्या है, वो क्वेरी जो टू और मोर देन टू टेबल से डेटा को फेच करती है और टेबल्स के रिकॉर्ड्स को ज्वाइन करके आपको एक न्यू टेबल प्रोवाइड करती है as a output. There can be many types of join possible, some of them are, तो यहाँ पे हम कुछ joins पढ़ेंगे, क्रॉस joins और cartesian product, equi-join, natural join, left join and right join. First we have Cartesian product or cross product. The Cartesian product is also termed as cross product or cross join. Cartesian product को आप cross product और cross join भी बोलते हैं। Cartesian product is a binary operation and is denoted by X. Cartesian product आपका क्या है, एक बाइनरी ऑपरेशन है। बाइनरी ऑपरेशन क्यों है? Because it works on two relations, right. ये किस पे ऊपर अप्लाई होगा, दो रिलेशंस के ऊपर, दो टेबल्स के ऊपर अप्लाई होगा और इसका सिंबल क्या है, X. Let's say we have two relation A and B. Cartesian product will combine every tuple from A with all the tuples from B, right? तो मान लो आपके पास दो टेबल हैं, एक टेबल है आपके पास A, right, और एक टेबल है आपके पास B.
ओके, एक टेबल है आपके पास ए और एक टेबल है आपके पास बी। इसमें आपके पास थ्री टपल्स हैं, राइट, एंड इसके अंदर आपके पास टू टपल्स हैं। ओके, तो जो ए टेबल है उसकी जो फर्स्ट tuple है वो पहले इसकी फर्स्ट tuple के साथ कंबाइन होगी, राइट, फिर ए टेबल की सेकंड tuple बी की फर्स्ट के साथ कंबाइन होगी, फिर ए टेबल की थर्ड tuple है वो बी की फर्स्ट tuple के साथ कंबाइन होगी, राइट। अगेन ये प्रोसेस चलता रहेगा, राइट। फिर अगेन आपका जो ए की जो फर्स्ट tuple है वो बी की सेकंड tuple के साथ कंबाइन होगी, राइट। ए की जो सेकंड tuple है वो बी की सेकंड tuple के साथ कंबाइन होगी एंड ए की जो थर्ड tuple है वो बी की सेकंड tuple के साथ कंबाइन होगी, राइट। इसको अभी मैं प्रैक्टिकली आपको करके भी दिखाऊंगी। In cartesian product number of columns of resultant table, जो रिजल्टेंट टेबल आएगी अब इन दोनों के कॉम्बिनेशन से, राइट, उसमें जो नंबर ऑफ कॉलम्स होंगे वो क्या होंगे, sum of attributes of both the tables. Number of column क्या होगा, ए टेबल और बी टेबल के कॉलम्स का सम। तो अगर इसमें वन कॉलम है और इसमें वन कॉलम है तो आपकी रिजल्टेंट टेबल में कितने कॉलम होंगे, two, right. Number of rows of resultant table, और जो आपकी रिजल्टेंट टेबल आई है, आउटपुट टेबल आई है, उसकी रोज कितनी होंगी, product of number of rows of both the tables. मतलब ए जो आपकी टेबल्स हैं उनके रोज का प्रोडक्ट, जैसे इसमें क्या है थ्री है, राइट, और बी में क्या है टू, तो जो आपकी रिजल्टेंट टेबल आई है उसमें कितनी रोज होंगी, उसमें होंगी सिक्स। ओके, अब cartesian product को हम लोग प्रैक्टिकली करेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना डेटाबेस ओपन करना है, राइट। तो मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है यहाँ पे डेटाबेस टेबल ज्वाइन नेम से, मैं इसको सिर्फ ओपन करती हूँ, use table join, right. Okay, तो मेरा डेटाबेस ओपन हो गया है, राइट। अब इसमें मैंने कुछ टेबल्स बनाई हैं, राइट, उनको मैं शो कर देती हूँ। Select star from colour, okay, तो ये मेरी कलर टेबल है। Then select star from shades, ये मेरी शेड्स टेबल है। ओके, तो हम यहाँ पे करते हैं select star from colour shades. Now look, ये देखो मेरी जो फर्स्ट टेबल है कलर, राइट, उसके क्या थे थ्री, उसके अंदर वैल्यूज थी, थ्री वैल्यूज क्या थी, ब्लू ग्रीन एंड रेड। तो सबसे पहले ब्लू ने, और मेरी सेकंड टेबल क्या थी, शेड्स, राइट, ये मेरी सेकंड टेबल है, राइट। तो जो कलर टेबल है उसका जो फर्स्ट वैल्यू है उसने क्या किया, फर्स्ट tuple आप इसको ले लो, फर्स्ट tuple ने पहले बी टेबल के जो फर्स्ट tuple है उसके साथ कंबाइन किया। ओके, ये मान लो आपकी ए है टेबल जो मैंने अभी समझाया था और ये आपकी बी है, राइट right, तो ए की फर्स्ट tuple ने बी की फर्स्ट tuple से कॉम्बिनेशन किया, फिर ए की सेकंड tuple ने बी की फर्स्ट tuple से कॉम्बिनेशन किया, क्योंकि ये तो बी की फर्स्ट tuple है ना, ये बी की फर्स्ट tuple है, राइट ओके, फिर ए की थर्ड tuple ने बी की फर्स्ट tuple के साथ कॉम्बिनेशन किया, राइट। यहाँ पे कौन सा ये हो रहा है कॉम्बिनेशन, cartesian product और you can say cross product. फिर क्या हुआ अगेन, ए की फर्स्ट tuple ने बी की सेकंड tuple के साथ किया, राइट ओके, ए की सेकंड tuple ने बी की सेकंड tuple के साथ किया कॉम्बिनेशन, एंड फिर ए की थर्ड tuple ने बी की सेकंड tuple के साथ किया कॉम्बिनेशन here, okay right. फिर अगेन ए की फर्स्ट tuple ने बी की थर्ड tuple के साथ किया, then ए की सेकंड tuple ने बी की थर्ड tuple के साथ किया एंड ए की थर्ड tuple ने बी की थर्ड tuple के साथ किया, राइट। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये हमारा क्रॉस प्रोडक्ट है, ओके। अब देखो नंबर ऑफ कॉलम्स क्या थे, ए में वन कॉलम था, बी में वन कॉलम था, तो यहाँ पे हमारी रिजल्टेंट टेबल में कितने कॉलम्स हैं, two, okay. Sum of the columns और you can say sum of the attributes of both the tables, right. अब आपकी टपल्स कितनी थी दोनों टेबल्स में, टपल्स थी आपकी थ्री एंड थ्री, राइट। तो इनका क्या होगा, प्रोडक्ट। तो जो रिजल्टेंट टेबल है उसमें कितने, उसमें कितनी टपल्स होंगी, उसमें होंगी नाइन टपल्स, राइट। तो यहाँ पे देखो one two three four five six seven eight nine, nine tuples, okay. Next we have equi-join, okay. An equi-join is an sql join condition that uses the equal to sign, okay. तो ये sql join condition है जो किसका यूज करती है, इक्वल टू साइन का यूज करती है as a comparison operator for defining a relationship between two tables on the basis of common field, okay. तो equi-join में, join में क्या है, it defines the relationship between two tables, right, on the basis of a common field. मतलब ये दो टेबल के बीच में रिलेशनशिप डिफाइन करती है किस बेसिस पे, कि उन दो टेबल्स के अंदर कॉमन फील्ड्स हैं, राइट। दो कॉमन फील्ड्स क्या हो सकते हैं आपकी primary key and foreign key, right, okay. तो यहाँ पे इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट बनता है, एक टेबल में primary key होगी और सेम डेटा दूसरे टेबल में होगा as a foreign key, right? In equi-join, all the columns from the joining table appear in the output even if they are identical. Equi-join के अंदर जब आप टेबल्स को ज्वाइन कर रहे हो तो दोनों टेबल्स के जितने भी कॉलम्स हैं वो अपीयर करेंगे, चाहे बेशक से वो आइडेंटिकल हो, मतलब सेम हो, डुप्लीकेट हो, फिर भी जितने भी कॉलम्स हैं दोनों टेबल के वो आपकी आउटपुट टेबल के अंदर आएँगे, रिजल्टेंट टेबल के अंदर आएँगे, ओके।
We can also give table alias nick name for the table name. आप टेबल नेम के लिए अगर आपको लगता है टेबल नेम बार बार यूज करना पड़ता है और वो बिग है तो आप एलियास नेम दे सकते हो, मतलब उसका निक नेम दे सकते हो। And further we can use the name anywhere in the query in place of the table name. और आप एक बार उसको एलियास दोगे तो मतलब उसका डुप्लीकेट नेम दोगे या निक नेम दोगे तो आप उस निक नेम को बार बार अपनी क्वेरी के अंदर यूज कर सकते हो। ओके, सिंटेक्स क्या है equi-join का? Select column 1, column 2, number of columns जो भी आपको सिलेक्ट करने हैं from table 1, table 2, table 1 से टेबल 2 से वेयर, और यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे इन दोनों टेबल के बीच में रिलेशनशिप कैसे बता रहे हो, where table 1 dot primary key column equals to table 2 dot foreign key column के टेबल 1 का जो primary key कॉलम है वो किसके इक्वल है, टेबल 2 के foreign key कॉलम के इक्वल है, राइट। तो यहाँ पे हम equi-join जो क्वेरी है वो परफॉर्म करेंगे और ये equi-join क्वेरी की क्या कंडीशन है कि ये दो टेबल्स के बीच में इक्वल टू साइन की हेल्प से क्या बताती है, रिलेशनशिप बताती है, right. Now we will do it practically. Okay, अब equi-join के लिए हम दो टेबल्स यहाँ पे लेते हैं जो ऑलरेडी क्रिएटेड है। मैं डेटा इसका शो करती हूँ। Select star from student table, right, ये आपकी स्टूडेंट टेबल है which is already created. And second select star from fees. Okay, तो हमारे पास यहाँ पे दो टेबल है, एक स्टूडेंट टेबल है जिसके अंदर दो कॉलम्स है, roll number and name, and second table आपके पास फीस है जिसमें अगेन दो कॉलम है, रोल नंबर एंड फी। तो यहाँ पे देखो, एक यहाँ पे मैंने क्या किया है, एक कॉलम को आइडेंटिकल रखा है, roll number, roll number, right. Okay, तो आप अब हम क्या करेंगे, equi-join परफॉर्म करते हैं। Select, select A dot roll number. अब जो ए है ना, मैंने वो क्या लिया है, स्टूडेंट टेबल का एलियास नेम लिया है। तो अभी मैं इसको बताऊंगी कैसे, ए डॉट नेम। तो मैंने स्टूडेंट टेबल से रोल नंबर लिया, यहाँ पे स्टूडेंट टेबल से नेम लिया, राइट। बी डॉट फी, और फीस टेबल से मैंने फी को लिया, right. From, from student A, तो मैंने यहाँ पे सॉरी स्टूडेंट ए, हाँ स्टूडेंट ए क्या है, दिया है, स्टूडेंट का, स्टूडेंट टेबल का एलियास नेम और you can say nick name, okay, and fees B, और फीस टेबल का एलियास नेम क्या दिया है, बी। समझ आया? Select A dot roll number क्या है, यहाँ पे आप अदरवाइज क्या लिखते हैं, student dot roll number, student dot name, और यहाँ पे लिखते हैं फीस डॉट फी, राइट। तो उसको छोटा करने के लिए हमने क्या कर दिया, स्टूडेंट टेबल का एलियास दे दिया ए और फीस टेबल का एलियास दे दिया बी। अब सिंपली हमने A dot roll number, A dot name, B dot fee दे दिया फ्रॉम स्टूडेंट ए। अब यहाँ पे आपको इसको डिफाइन करना होता है कि इसका क्या एलियास नेम दे दो टेबल का।
Student A fees B, right, where, अब यहाँ पे क्या दिखाओगे आप, रिलेशनशिप दिखाओगे, ए डॉट रोल नंबर, मतलब स्टूडेंट टेबल का जो रोल नंबर है, ओके, वो किसके इक्वल है, वो आपका फी टेबल के रोल नंबर के इक्वल है, राइट। देखो आपका आ गया है ये, ये क्या है आपका equi-join, राइट। अब देखो आपने ए टेबल मतलब स्टूडेंट टेबल से रोल नंबर दिया लिया था, तो स्टूडेंट टेबल से आपके पास रोल नंबर आया है, राइट। और आपने क्या लिया था, नेम लिया था, ओके ओके, नेम भी आपका स्टूडेंट टेबल से आया, फी आपकी कहाँ से आई है, आपकी फीस टेबल से आई है। आपने क्या लिया, स्टूडेंट टेबल से रोल नंबर, ओके, नेम और फीस टेबल से आपने ली फी। लेकिन आप क्या कर रहे हो, दो टेबल्स की tuple को ज्वाइन कर रहे हो, तो यहाँ पे कॉमन, कॉमन रोल नंबर क्या है, आपको कौन कौन से टपल्स एक्सेस करने हैं जहाँ पे स्टूडेंट टेबल का रोल नंबर इक्वल है फी टेबल का रोल नंबर, राइट। तो टू वाला, राइट, टू वाला आ गया, फोर वाला फोर आ जाएगा आपका, एंड आपका आ जाएगा फाइव। समझ आया? आपने कंडीशन क्या दी थी, जहाँ पे स्टूडेंट टेबल का रोल नंबर किसके इक्वल है, फी टेबल के रोल नंबर के इक्वल है। तो आपके पास थ्री रिकॉर्ड्स आएँगे, कॉमन रिकॉर्ड्स आएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे रोल नंबर टू, नेम आएगा जया और फीस आएगी forty five hundred, okay. And roll, आपकी सेकंड tuple क्या होगी, ने roll number four, name Diksha, okay, and fee क्या होगी आपकी fifty five hundred, right. And third tuple आपकी क्या आएगी, roll number five, name Pranav and fee आपकी क्या आएगी फाइव थाउजेंड, ओके। तो ये आपकी टेबल आ गई है जहाँ पे रोल नंबर स्टूडेंट टेबल का रोल नंबर किसके इक्वल है, फी टेबल के रोल नंबर के इक्वल है, राइट। अब एक एग्जाम्पल हम और देखते हैं equi-join का। सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, अब हम क्या करें, सारे रिकॉर्ड्स ले रहे हैं, कोई पर्टिकुलर कॉलम नहीं ले रहे। फीस वेयर कंडीशन लगा देंगे, where student dot roll number equals to fees dot roll number, fine. अब मैंने क्या लिया, select star from student fees, सारे कॉलम्स आ जाए स्टूडेंट के और फीस के, जहाँ पे, लेकिन कौन से कॉलम्स आएँगे, कौन सी टपल्स इसमें आएँगी, कॉलम्स तो सारे आ जाएँगे बट टपल्स कौन सी आएगी, where student dot roll number equals to fees dot roll number, जहाँ पे स्टूडेंट का रोल नंबर की जो वैल्यू है वो फीस के रोल नंबर की जो वैल्यू है उसके इक्वल हो, राइट। अब यहाँ पे equi-join में एक और कंडीशन होती है कि जब आप दो कॉल, दो टेबल्स को ज्वाइन कर रहे हो, राइट, दो कंप्लीट टेबल्स को ज्वाइन कर रहे हो, तो जो कॉलम्स आइडेंटिकल हैं, आइडेंटिकल मींस जो सेम है वो भी रिजल्टेंट टेबल में अपीयर करते हैं। देखो इसका रिजल्ट, एंटर प्रेस करती हूँ। अब यहाँ पे देखो ये रोल नंबर किसका है, स्टूडेंट टेबल का, then name. अब यहाँ पे तीन रिकॉर्ड्स ही आए हैं, क्यों? क्योंकि जहां जहां पे रोल नंबर आइडेंटिकल था दोनों का, देखो 245 245, ओके, तो ये, अ, रोल नंबर एंड नेम किसका है, स्टूडेंट टेबल का है, फिर रोल नंबर एंड फी किसका है, फीस टेबल का है, राइट, ओके। अब यहाँ पे रोल नंबर स्टूडेंट टेबल का और रोल नंबर आपका फी टेबल का, दोनों आइडेंटिकल है, फिर भी ये क्या है, रिजल्टेंट टेबल में आए हैं in case of the equi-join, right, okay. और जो जो आपका जो कंडीशन हमने दी थी student dot roll number equals to fees dot roll number, जो तो यहाँ पे क्या है, स्टूडेंट के जो रोल नंबर है वो किसके इक्वल हो, फी के रोल, रोल नंबर के इक्वल हो। तो जहां जहां पे इक्वल है वहां वहां पे क्या हुआ है, डेटा इसने टपल्स को क्या किया है, ज्वाइन किया है, right. Next join is natural join. The join in which only one of the identical column exists is called natural join. वो join जिसके अंदर अगर आप टू टेबल्स को ज्वाइन कर रहे हो और दो, दोनों टेबल्स के अंदर आइडेंटिकल कॉलम्स हैं, मतलब सेम कॉलम्स हैं, तो किसी एक टेबल का कॉलम अपीयर हो, राइट, ओके। जैसे equi-join में क्या था, दोनों टेबल्स के आइडेंटिकल कॉलम आ रहे थे, दोनों टेबल्स के स्टूडेंट का भी रोल नंबर कॉलम आ रहा था और फीस का भी रोल नंबर कॉलम आ रहा था, फीस टेबल का भी, राइट। तो natural join के केस में क्या है कि आइडेंटिकल कॉलम दोनों नहीं आएंगे, कोई भी एक आएगा, right. It is similar to the equi-join. Natural join equi-join की तरह ही होता है, except that duplicate columns are eliminated in natural join that would otherwise appear in the equi-join, right. तो ये क्या कह रहा है कि बिल्कुल सेम है, किसके जैसा है, equi-join जैसा है, बस इसमें एक डिफरेंस क्या है, equi-join के अंदर आइडेंटिकल कॉलम्स और you can say duplicate columns appear करते हैं रिजल्टेंट टेबल में, बट natural join के केस में डुप्लीकेट कॉलम्स नहीं आते हैं, राइट। इसको प्रैक्टिकली करेंगे। अब देखो मैं यहाँ पे क्वेरी लिखती हूँ, select star from student, student table, okay, natural, natural join हम यूज करें, natural join fees, okay. आप यहाँ पे क्या यूज करो, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, आप स्टूडेंट और फीस को, अ, टेबल को ज्वाइन कर रहे हो, और कौन सा ज्वाइन है, natural join है, तो आइडेंटिकल कॉलम नहीं आएंगे, दोनों के, दोनों टेबल्स के जितने भी कॉलम है वो आएंगे, बट जो सेम कॉलम है वो नहीं आएगा, राइट। कर दो आप एंटर प्रेस, देखो आपका रिजल्ट आ गया है, लेकिन फी अब यहाँ पे रोल नंबर कॉलम क्या है, सिर्फ एक बार आया है, देखो, राइट। और दोनों में क्या है, और जैसे equi-join में क्या होता था, दोनों के टे, दोनों टेबल्स के आइडेंटिकल जो वो होते थे फील्ड्स, आइडेंटिकल कॉलम्स होते थे, उनकी वैल्यूज मैच होती थी। ऐसे ही यहाँ पे वही आइडेंटिकल कॉलम्स ही आए हैं। देखो रोल नंबर क्या है, दोनों में टू फोर फाइव दोनों में आइडेंटिकल है, मतलब दोनों में सेम है रोल नंबर, वही रिकॉर्ड्स आए हैं जो दोनों के अंदर सेम है, right, based on the roll number. बस एक डिफरेंस क्या है, जैसे ऊपर वाली टेबल देखो, ऊपर वाली टेबल equi-join है, नीचे वाली natural join है। ऊपर वाली टेबल में सेम डेटा है, बट यहाँ पे क्या है, जो रोल नंबर कॉलम है वो रिपीटेड है, पर natural join ने क्या किया है, रोल नंबर कॉलम को क्या कर दिया है, एलिमिनेट कर दिया है, सिंगल रोल नंबर कॉलम आएगा, फिर आपका name and fee. It is same as the equi-join, natural join, equi-join की तरह ही है, बस उसमें एक ही डिफरेंस है कि ये क्या करता है, डुप्लीकेट कॉलम्स को एलिमिनेट कर देता है। Okay, next we have left join. When using left join, all the rows from the first table, that is left side table, left hand side table will be returned whether there are matches in the second table or not. तो जब आप लेफ्ट ज्वाइन यूज करते हो दो टेबल के बीच में, तो जो फर्स्ट टेबल होती है और आप कह सकते हो लेफ्ट हैंड साइड वाली टेबल होती है, उसके सारे के सारे रिकॉर्ड आते हैं रिजल्टेंट टेबल में, आउटपुट टेबल में, चाहे वो सेकंड टेबल से मैच करें, राइट हैंड साइड वाली टेबल से मैच करें या ना करें। Okay, for unmatched rows of the first table null is shown in the columns of second table. और जहां पे फर्स्ट टेबल और सेकंड टेबल के रिकॉर्ड्स मैच नहीं करते, वहां पे सेकंड टेबल के अंदर क्या आ जाता है, नल वैल्यू आ जाती है, राइट। इसको मैं प्रैक्टिकली करके दिखाती हूँ। ओके, यहाँ पे हम लेफ्ट ज्वाइन को परफॉर्म करेंगे तो कमांड लिखेंगे सिलेक्ट स्टूडेंट टेबल लेते हैं, student dot roll number, student table के रोल नंबर को मैं यहाँ पे ले रही हूँ, student dot roll number, name, name, fee. Name कहाँ से लिया मैंने, स्टूडेंट टेबल से लिया है, और फी मैंने कहाँ से लिया है, फी टेबल से लिया है, ठीक है। ओके, ये कॉलम्स नेम दे रही हूँ मैं, फ्रॉम स्टूडेंट, स्टूडेंट टेबल है, left join, left join fees. तो देखो स्टूडेंट टेबल क्या है, लेफ्ट में है, और फीस किस में है, राइट में है, और हम क्या कर रहे हैं, लेफ्ट ज्वाइन कर रहे हैं। तो जितने भी स्टूडेंट टेबल का जितने भी रिकॉर्ड्स होंगे वो सारे आएंगे, चाहे वो फी टेबल के रिकॉर्ड्स के साथ मैच करे या ना करे, फाइन। और हमने कंडीशन दे दी on student dot student dot roll number, condition क्या है कि जहां पे स्टूडेंट डॉट रोल नंबर क्या हो, Fees dot roll number, fine, press enter. देखो आपने क्या किया है, स्टूडेंट यहाँ पे सिलेक्ट स्टूडेंट रोल नंबर, आपने स्टूडेंट का रोल नंबर लिया, ठीक है, नेम और फी, फी आपने फी टेबल से लिए। फ्रॉम स्टूडेंट, अब स्टूडेंट क्या है, लेफ्ट में है, और आपने कौन सा यूज किया है, ज्वाइन, लेफ्ट ज्वाइन। तो स्टूडेंट रिकॉर्ड, स्टूडेंट टेबल के सारे के सारे रिकॉर्ड्स क्या करेंगे, आएँगे, चाहे वो फी टेबल के साथ मैच हो ना हो। और आपने कंडीशन क्या दे दी कि स्टूडेंट का रोल नंबर किसके इक्वल है, फी के रोल नंबर के इक्वल है, राइट। तो देखो फर्स्ट रिकॉर्ड, तो स्टूडेंट टेबल के पाँचों रिकॉर्ड आए हैं, ओके। और हमारे क्या था, जो आपकी फी टेबल थी उसमें थ्री रिकॉर्ड्स थे, तो जहाँ जहाँ रिकॉर्ड मैच नहीं हुए वहाँ वहाँ आपके पास क्या आ गया, नल आ गया। तो यहाँ पे हमारे पास टू टाइम्स क्या आया है, नल, और जो तीन रिकॉर्ड्स मैच हुए हैं वो आ गए इसके साथ, राइट। लेकिन जो आपकी स्टूडेंट टेबल थी उसका कंप्लीट रिकॉर्ड्स, कंप्लीट डेटा यहाँ पे आया है, जो जो आपने लिया है, roll number and name, fine, okay. अब इसी क्वेरी को एक बार और करते करेंगे हम, यहाँ पे डेटा चेंज कर देंगे, मतलब यहाँ पे हम टेबल का अलाइनमेंट चेंज कर देंगे। यहाँ पे हम कर देते हैं फ्रॉम स्टूडेंट लेफ्ट ज्वाइन की जगह पहले फीस को रख देते हैं यहाँ पर, तो फीस हो जाएगी आपकी left table, fees join left join student, okay. इसको हमने रिवर्स कर दिया, फाइन, ऑन, राइट। अब देखो, अब हमारा लेफ्ट में क्या है, फी है, तो फी के सारे कॉलम आएँगे, राइट, ओके। एंड ज्वाइन के, चाहे वो, अ, स्टूडेंट टेबल की कॉलम से मैच करे या ना करे, फाइन। इसको एंटर प्रेस करते हैं तो देखो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, आपके फी टेबल के अंदर थ्री कॉलम्स थे, तो यहाँ पे कितने कॉलम्स आए हैं, थ्री। पहले आपके आए थे फाइव, क्योंकि आपने स्टूडेंट को क्या रखा था, आपने स्टूडेंट को रखा था लेफ्ट में, तो स्टूडेंट टेबल के सारे रिकॉर्ड्स आए। अब आपने रखा है फीस को लेफ्ट में, तो आपके क्या हुआ है, फीस टेबल के सारे के सारे रिकॉर्ड्स आए हैं, राइट। तो ये आपकी फी टेबल के आए, उसमें थ्री रिकॉर्ड्स थे, तो यहाँ पे थ्री रिकॉर्ड्स वो अपीयर कर रहा है। तो यहाँ पे स्टूडेंट टेबल के थ्री रिकॉर्ड्स जो मैच हुए हैं वो आए हैं, ओके, राइट। कि जहाँ पे स्टूडेंट का रोल नंबर फी के रोल नंबर के इक्वल है वो रिकॉर्ड्स आए हैं, जो बाकी के रिकॉर्ड्स हैं वो नहीं आए हैं, fine. Next we have right join. Right join works just like the left join but with table order reversed, right. तो ये कैसे वर्क करती है, लेफ्ट ज्वाइन की तरह ही वर्क करती है, बट यहाँ पे क्या है, टेबल का ऑर्डर रिवर्स हो जाता है। क्या हो जाता है, यहाँ पे राइट टेबल के सारे के सारे रिकॉर्ड्स आएँगे रिजल्टेंट टेबल में, okay. All the rows from the second table, जब आप राइट, अ, ज्वाइन यूज कर रहे हो तो क्या होगा, जो सेकंड वाली टेबल है, फर्स्ट वाली नहीं, जो सेकंड वाली टेबल है उसके क्या होंगे, विल बी रिटर्न, उसके सारे रिकॉर्ड्स आएँगे रिजल्टेंट टेबल में, whether और not there are matches in the first table, चाहे वो फर्स्ट टेबल के साथ मैच हो चाहे ना हो। For unmatched rows of the second table null is shown in the columns of first table. और अगर कोई मैच नहीं होता है फर्स्ट टेबल के साथ सेकंड टेबल का, तो फर्स्ट टेबल के अंदर क्या आएगा, नल वैल्यू आ जाएगी उसके प्लेस पर, राइट। इसको प्रैक्टिकली करेंगे। ये बिल्कुल लेफ्ट ज्वाइन की तरह है, बस हमें क्या करना है, राइट ज्वाइन यूज करना है क्लॉज। तो हम यहाँ पे करते हैं सिलेक्ट, ओके, आप ले लो student dot roll number, student table का हम रोल नंबर ले रहे हैं, नेम ले रहे हैं, ओके, और फी ले रहे हैं फी टेबल से, फ्रॉम फीस। अब फीस हमने कहाँ रखा है, लेफ्ट में, ओके, और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, राइट ज्वाइन कर रहे हैं, राइट ज्वाइन स्टूडेंट। तो कौन सी टेबल का पूरा, सारे टपल्स आएंगे, स्टूडेंट टेबल के, क्योंकि यहाँ पे हम राइट ज्वाइन कर रहे हैं, ठीक है। कंडीशन देते हैं on student dot roll number equals to fees dot roll number, okay. तो यहाँ पे कौन सा कौन से टेबल के टपल्स आएंगे, सारे रिकॉर्ड्स आएंगे, कॉलम्स आएंगे, वो आएंगे स्टूडेंट टेबल के, राइट। और फी, चाहे वो फीस टेबल के साथ मैच हो ना हो, और जहां पे मैच नहीं होंगे वहां पे फर्स्ट टेबल में मींस फीस टेबल में नल वैल्यू आ जाएगी। एंटर प्रेस करो, देखो यहाँ पर फी टेबल के अंदर आपके थ्री रिकॉर्ड्स थे, तो जहां पे रिकॉर्ड्स मैच नहीं किए हैं वहां पे नल वैल्यू आ गई है, राइट। और आपके स्टूडेंट टेबल के सारे रिकॉर्ड्स यहाँ पे आए हैं, दोनों कॉलम्स आए हैं और सारी टपल्स आई हैं, ओके। अभी इसी एग्जाम्पल को हम लेते हैं दोबारा से, इसमें हम लेंगे select student roll number name fee, ठीक है, फ्रॉम। अब फ्रॉम के अंदर पहले मैंने फी को लिया था लेफ्ट में, अब मैं स्टूडेंट को दे देती हूँ स्टूडेंट स्टूडेंट, एंड यहाँ पे राइट ज्वाइन में यहाँ दे देती हूँ फीस फीस। अब किसके सारे रिकॉर्ड्स आएंगे, फीस के रिकॉर्ड्स आएंगे, राइट। फीस में जितने रिकॉर्ड होंगे उतने आएंगे, fine. On okay, press enter. अब आप यहाँ पे देख सकते हो फी के अंदर थ्री रिकॉर्ड्स थे, फी जो आपकी फीस टेबल थी उसके अंदर थ्री रिकॉर्ड्स थे, ओके। और यहाँ पे रोल नंबर का मैच करके उतने ही रिकॉर्ड्स आपने एक्सेस किए हैं, right, along with student table. तो ये दो कॉलम किसके हैं, स्टूडेंट टेबल के हैं, और ये फी का कॉलम है, और दोनों को मैच करके कितने रिकॉर्ड्स हैं, थ्री रिकॉर्ड्स, क्योंकि फीस कॉलम में कितने रिकॉर्ड्स थे, three records, okay. Okay everyone, now we will meet in next video. If you like my video, please like it, share it and subscribe my channel. Thank you.